Study I Q I A S, अब तैयारी हुई affordable।
Hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा प्लेटफॉर्म studyiq ias में। और मैंने एक सीरीज आप सभी के लिए शुरू करी थी जिसमें मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि 2013 से लेकर 2023 तक, यानी कि इस साल के प्रीलिम्स के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को मैं आपके साथ में प्रैक्टिस करवाऊंगा। तो 2013 की वीडियो लास्ट वीक संडे को अपलोड हो चुकी है। आप में से बहुत सारे बच्चों ने उसको प्यार दिया है, उसको रिवाइज किया है और इतना ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आया है कि सबकी रिक्वेस्ट थी कि 2014 वाली वीडियो भी कॉन्टिन्यूस लगातार जल्द से जल्द लेकर आइए। तो इस संडे 2014 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस लेकर मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, 2014 के जो प्रीलिम्स पेपर है, जो UPSC का जो प्रीलिम्स का पेपर आया था, उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस करने वाले हैं। शुरुआत हम पॉलिटी से करेंगे और सेम चीज़ जो मैंने ऑलरेडी आपको कई बार कहा है कि जो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं ये आपको हेल्प करेंगे कॉन्सेप्ट की रिवीजन के अंदर में, ये आपको हेल्प करेंगे एक बेटर अंडरस्टैंडिंग के अंदर में कि कैसे UPSC क्वेश्चन पूछता है, और ये आपको हेल्प करेंगे एक बाउंड्री या फिर कह लीजिए गाइडलाइन की तरीके से कि कैसे सब्जेक्ट को कहां कहां से कितना कितना हमको पढ़ना है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं पॉलिटी से शुरू करते हैं my dear friends. तो सबसे पहला क्वेश्चन आने से पहले एक चीज और, इस सेशन की पीडीएफ, जैसे मैं हर ईयर की पीडीएफ भी आपके साथ में क्या करता हूँ, शेयर करता हूँ। द हिंदू न्यूज़पेपर का एनालिसिस लेता हूँ, वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो इस सेशन की पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आप जैसे सर्च करेंगे प्रशांत तिवारी, यूजर नेम क्या है, UPSC कैपिटल में विद प्रशांत, ऐसा यूजर नेम है इस टेलीग्राम का, जिसपे 82,000 के आसपास में क्या है फॉलोवर हैं। वो वाले टेलीग्राम चैनल को आप सभी ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको इसकी क्या मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी। और दोस्तों ये ट्विटर का अकाउंट है मेरा, आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं अगर आपको फर्दर कोई डाउट रहता है। इंस्टाग्राम ये है तो आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम की ये प्रोफाइल है। तो इससे क्या रहेगा, एक बेटर कनेक्टिविटी हमारे बीच में रहेगी। तो चलें, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि which one of the following schedules of the constitution of India contains provision regarding anti defection. पढ़ पढ़कर थक चुके हैं हम सभी के सभी, है ना। और मैं आपको हमेशा कहता हूं कि एंटी डिफेक्शन से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, चाहे वो मेंस में आ जाए चाहे वो प्रीलिम्स में आ जाए। तो एंटी डिफेक्शन क्या सेकंड शेड्यूल नहीं, फिफ्थ शेड्यूल नहीं, एट्थ शेड्यूल नहीं, टेंथ शेड्यूल। टेंथ शेड्यूल दल बदल जो कानून की हम बात करते हैं, हम बार बार जिक्र करते हैं कि भाई एंटी डिफेक्शन कानून हो गया जिसके कारण में वो डिस्क्वालीफाई हो गए। एक और चीज क्योंकि हम कर रहे हैं तो याद रखिएगा, इसका आंसर तो यही है, टेंथ शेड्यूल के अंदर में एंटी डिफेक्शन का जिक्र है। एक चीज याद रखिएगा कि हमारे यहाँ पर चाहे वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो, चाहे वो एमएलए हो, वो कैसे डिस्क्वालीफाई होते हैं? एक क्राइटेरिया है, वो क्या है? ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, जो कॉन्स्टिट्यूशनल में बात कर रहा हूं। एक क्या है? ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, जिसके तहत में वो क्या आते हैं, डिस्क्वालीफाई होते हैं। एक है कौन सा? रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के तहत में, जैसे आप सभी को बार बार आप सभी ने पढ़ा होगा, प्रेजेंटली राहुल गांधी वाला केस आपने देखा होगा, जिसके अंदर में क्या केस है कि अगर आप डिस्क्वाली मतलब क्या मैं करप्ट प्रैक्टिसेस के अंदर में या फिर क्रिमिनल केसेस के अंदर में आपको कन्विक्शन हो जाए तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। और तीसरा कौन सा है? एंटी डिफेक्शन, जो इसलिए लाया गया था कि आप दल बदल को रोक सके। क्या? दल बदल को रोक सके। अब कर रहे हैं तो एक और पॉइंट हम पढ़ ही लेते हैं। तो एंटी डिफेक्शन यानी कि टेंथ शेड्यूल, इसमें कुछ कंडीशंस मेंशन है, ये भी पढ़ लीजिए। तो पहली कंडीशन क्या है कि मान के चलिए आप किसी X Y Z political party से इलेक्शन जीत कर जाते हैं और बाद में आप क्या करें, उस पॉलिटिकल पार्टी से ही क्या करें, रिजाइन कर दें। क्या करें, उस पॉलिटिकल पार्टी से ही रिजाइन कर दें, तो आप क्या हो जाएंगे, डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। दूसरी कंडीशन क्या है कि आपकी पॉलिटिकल पार्टी आपको विप जारी करे। विप जारी करने का मतलब क्या, डायरेक्शन जारी करे कि आपको ये स्टैंड लेना है, वोट करना है, प्रेजेंट रहना है, और आप उस डायरेक्शन को ना माने तो भी आप क्या हो जाएंगे, डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तीसरी कंडीशन क्या है, आप इंडिपेंडेंट चुनाव जीत कर आए हैं, लेकिन आपने चुनाव जीतने के बाद में किसी पॉलिटिकल पार्टी को क्या किया, ज्वाइन कर लिया, तो क्या होगा, आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। चौथी कंडीशन है जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं उनके लिए, जैसे अभी रंजन गोगोई साहब हैं, सचिन तेंदुलकर जी थे, मैं एग्जांपल दे रहा हूं जिससे आपको याद रहे। तो नॉमिनेटेड पर्सन को यह कहा गया है कि आपको नॉमिनेट किया गया, आपके पास में ना छह महीने हैं, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो, फिर समझिए आप किसी को ज्वाइन नहीं करना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये छह महीने आपके पास में, आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लीजिए, आपके खिलाफ में कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। लेकिन जैसे ये छह महीने पार होंगे, फिर आप किसी अगर पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करेंगे तो क्या हो जाएंगे, आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो ये जो डिस्क्वालिफिकेशन है इसके अंदर में कौन देखता है, स्पीकर देखते हैं ना। तो ये न्यूज में काफी बना रहता है, आपके एग्जाम में डायरेक्ट आ सकता है एंटी डिफेक्शन। मैंने इसी को पढ़ाने की कोशिश करी है। तो इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या है, डी इसका करेक्ट आंसर है। एंटी डिफेक्शन लॉ किससे रिलेटेड है, आपके टेंथ शेड्यूल से रिलेटेड है। और ये किससे आया था, फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। एक और पॉइंट नोट कर लीजिएगा, फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत में इसको लेकर आया गया था। ये कब आया था, 1985 के अंदर में आया था, ठीक है, याद रखिएगा, बस इतना याद रखिएगा, बाकी आपको प्रोविजन मैंने बताई दी है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन आपका, in the constitution of India the promotion of international peace and security is included in. भारतीय संविधान के अंदर में जब हम बात करते हैं किसकी, इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी, वो कौन से सेक्शन में क्या है, इंक्लूडेड है? क्या प्रियम्बल में है? नहीं, आपके डीपीएसपी में है, directive principles of state policy के अंदर में है। फंडामेंटल ड्यूटीज नहीं, नाइन शेड्यूल नहीं, आपके बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो याद रखिएगा directive principle of state policy, उसके अंदर में जो आर्टिकल 51 है वो ये डायरेक्ट करता है स्टेट को, क्या, यानी कि सरकार को डायरेक्ट करता है कि वो प्रमोट करें इंटरनेशनल पीस को, सिक्योरिटी को, मेंटेन करें just and honourable relations between nations, ठीक है, याद रखिएगा। तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स क्या है, वो आपके पार्ट फोर में लिखे हुए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। एक और पॉइंट यहीं से देखिए, कॉन्सेप्ट है सारी चीजों के पढ़ते जाए। फंडामेंटल राइट और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में क्या डिफरेंस है? फंडामेंटल राइट अगर कभी इंप्लीमेंट नहीं हो रहे हैं, उनका कोई वॉलेशन हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, कोर्ट में जा सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा डीपीएसपी वो क्या है, कोर्ट के द्वारा एनफोर्सिएबल नहीं है, ठीक है, ये चीज भी नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a constitutional government is one. एक संवैधानिक सरकार, ठीक है, वो क्या है? एक ऐसी सरकार जो इंडिविजुअल की लिबर्टी के ऊपर में क्या करती है, रिस्ट्रिक्शन लगाती है, यानी कि हमारी जो फ्रीडम है, हमारी जो इंडिविजुअल की लिबर्टी है, उसके ऊपर में क्या लगाती है, रिस्ट्रिक्शन लगाती है। किसके इंटरेस्ट में? स्टेट अथॉरिटी के इंटरेस्ट में। यानी कि सरकार आपके इंडिविजुअल लिबर्टी के ऊपर में रिस्ट्रिक्शंस लगाती है, किस लिए? देश के इंटरेस्ट के लिए। ये क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब है। दूसरा मतलब क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब यह है कि ये रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं किसके ऊपर में, स्टेट की अथॉरिटी के ऊपर में, कि वो आपके इंडिविजुअल क्या नाम है लिबर्टी का हनन ना कर पाए, इंडिविजुअल लिबर्टी के इंटरेस्ट को देखते हुए कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं, किसके ऊपर में, सरकार के ऊपर में, सरकार की अथॉरिटी के ऊपर में। तो कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब क्या है, ये एनसीईआरटी से डायरेक्ट क्वेश्चन है। तो इसका मोटा मोटा अगर मतलब देखा जाए तो इसका मतलब ये होता है, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब होता है लिमिटेड गवर्नमेंट। कॉन्स्टिट्यूशन है, यही कारण है कि सरकार की कुछ लिमिटेशंस हैं, वरना आप सोचिए अगर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में फंडामेंटल राइट्स ना हो, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में डिमार्केशन ना हो, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में अगर लिखित में चीजें ना हो, तो यानी कि फ्री हैंड मिल जाए गवर्नमेंट्स को। तो याद रखिएगा एक कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है, लिमिटेड गवर्नमेंट। हम उस सेंस में बात कर रहे हैं, फ्रीडम और उन सब चीजों की बात कर रहे हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर है। बहुत सारे बच्चे 2014 में भी और अभी भी जब क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो ये कहते हैं दोनों इसका करेक्ट आंसर होगा। ये इसका सेकंड स्टेप देखा जा सकता है, लेकिन जो मेन ऑब्जेक्टिव है जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट की बात करते हैं तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, बी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट, इसको हम लिमिटेड गवर्नमेंट भी बोलते हैं। It implies that the power of authority is restricted by set of norms principle. NCERT का डायरेक्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है। क्या क्वेश्चन है, which of the following are discretionary, यानी कि अपने आप से गवर्नर ऑफ स्टेट कर सकते हैं। ये कौन कौन सी पावर है उनके पास में, डिस्क्रिशनरी पावर है। Sending report to the president of India for imposing president rule, appointing the ministers, reserving certain bills passed by state legislature for consideration of president of India, making the rules to conduct the business of state. तो पहले स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अब आप सभी जानते हैं कि गवर्नर जनरली या फिर अगर सेंटर में देखा जाए तो प्रेसिडेंट, वो क्या करते हैं, एड एंड एडवाइस पर काम करते हैं। जो भी उनको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या करती है, एड करती है, एडवाइस करती है, उसके ऊपर में वो काम करते हैं। लेकिन अगर मान के चलिए प्रेसिडेंट रूल लगाने से रिलेटेड भी एडवाइस अगर वहां की स्टेट की सरकार करने लग जाए तो करेगी कभी क्या? तो ये क्या है, डिस्क्रिशनरी पावर है, है ना। तो याद रखिएगा। सेकंड स्टेटमेंट गलत है मेरे दोस्त। आप सभी जानते हैं कि अपनी मर्जी से मिनिस्टर्स को अपॉइंट नहीं कर सकते हैं गवर्नर। उनको रिकमेंडेशन मिलती है किसके द्वारा, वहां के जो सीएम हैं उनके द्वारा रिकमेंडेशन मिलती है, तभी वो क्या करते हैं, मिनिस्टर्स को अपॉइंट करते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है, ये गलत, ये गलत, ये गलत। तो वन एंड थ्री इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। जी हाँ, कोई अगर बिल उनको लगता है कि स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा पास किया गया है तो वो क्या कर सकते हैं, प्रेसिडेंट को दे भेज सकते हैं, प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए रिजर्व कर सकते हैं किसी भी बिल को, है ना। तो वन एंड थ्री ये भी गलत है, क्योंकि जो कंडक्ट है, कैसा सरकार काम करेगी, किस नॉमेनक्लेचर के साथ काम करेगी, कैसे काम करेगी, ये सभी चीजें क्या होती है, सरकार के पास में होती है, और वो सजेस्ट करते हैं, रिकमेंड करते हैं गवर्नर को, फिर गवर्नर उसको नोटिफाई करते हैं। ठीक है, तो वन एंड थ्री ये क्या है, डिस्क्रिशनरी पावर के अंदर में आता है। बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई भी पार्टी अगर क्लियर मेजोरिटी ना पाए तो गवर्नर के पास में डिस्क्रिप्शन होता है कि किसी भी कैंडिडेट को वो चीफ मिनिस्टर बना सकते हैं।
वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करते हैं प्रेसिडेंट रूल से रिलेटेड, ठीक है। क्या है, आर्टिकल 353 के हिसाब से देखा जाए, governor can override the advice of council minister if specifically permitted, ठीक है। तो डिस्क्रिशनरी पावर जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट अगर देखा जाए, which one of the following is the largest committee of the parliament. Committee से भी क्वेश्चन बहुत बार UPSC में पूछा जाता रहता है, कई बार क्वेश्चन आता है कि कौन सी कमेटी में कितने मेंबर्स होते हैं, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब यहां पर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि कौन सी कमेटी लार्जेस्ट कमेटी है पार्लियामेंट की, तो बस याद रखना एक कमेटी, वैसे जनरली कमेटीज में पंद्रह मेंबर, बाईस मेंबर, एक ही कमेटी है जिसमें तीस मेंबर होते हैं और वो सबसे बड़ी कमेटी है, कौन सी है, the committee on estimates, B इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। ये कमेटी से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा आता है, तो याद रखिएगा। पब्लिक अकाउंट कमेटी ये आपके 1921 से चली आ रही है। अगर देखा जाए 22 मेंबर हैं इसके अंदर में, किसके अंदर में, पब्लिक अकाउंट कमेटी के अंदर में, जिसके अंदर 15 कहां से आते हैं, लोकसभा से आते हैं, सात कहां से आते हैं, राज्यसभा से आते हैं। क्लियर है? पब्लिक अकाउंट कमेटी, ये देखिए ना ऑप्शन में था, क्या था, पब्लिक अकाउंट कमेटी। तो पहले इसकी हिस्ट्री देखिए, मेरा हमेशा कहना है कि सिर्फ क्वेश्चन को सॉल्व मत करिए, क्वेश्चन के साथ में जो अदर ऑप्शंस हैं उनको भी एनालाइज करिए। एक क्वेश्चन को सॉल्व करते समय पर आपके चार ऑप्शंस अगर तैयार हो गए, यानी कि आपने चार कॉन्सेप्ट प्रिपेयर कर लिए हैं माय डियर फ्रेंड्स। तो क्या है, पब्लिक अकाउंट कमेटी के बारे में पहले पढ़ते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी 1921 से फर्स्ट टाइम देखा जाए तो हिस्ट्री पूछ सकते हैं आपसे कि आजादी के बाद बनी या पहले बनी। और अभी ये देखा जाए 22 मेंबर होते हैं इसके अंदर में, 15 कहां से आते हैं, लोकसभा से, और सात मेंबर कहां से आते हैं, राज्यसभा से, ठीक है। सेकंड ऑप्शन बी मैंने ऑलरेडी आपको बताया सही है, एस्टिमेट कमेटी जिसके अंदर में कितने मेंबर होते हैं, 30 मेंबर होते हैं, उसके अंदर सबसे ज्यादा क्या है, सबसे ज्यादा मेंबर वाली या सबसे बड़ी कमेटी इसको हम कहते हैं, ठीक है। पब्लिक अकाउंट का एग्जांपल दे दिया आपको मैंने, कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग आप देख सकते हैं, फिर उसके बाद कमेटी ऑन पिटिशन देख सकते हैं जिसके अंदर कितने होते हैं, पंद्रह मेंबर होते हैं। बस याद रखिएगा इसमें बाईस मेंबर है। देखिए ये कब शुरू हुई थी, पब्लिक अंडरटेकिंग 1964 में, तो ईयर भी आपसे कई बार क्वेश्चन वो पूछ लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, president shall make rules for the more convenient transaction of business of the government of India and for the allocation among ministers of the said business. पहली बात, पहली स्टेटमेंट। दूसरी स्टेटमेंट बड़ी ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है। क्या कह रहे हैं कि जितने भी एग्जीक्यूटिव एक्शंस होते हैं भारत सरकार के, वो किसके नाम पर लिए जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर के नाम पर लिए जाते हैं। यानी कि वो आपसे यहां पे क्लैरिटी चाहते हैं कि क्या आपको हेड ऑफ द स्टेट and head of the government के बीच का डिफरेंस पता है? तो ऑलरेडी हम कई बार देख चुके हैं कि वैसे वास्तविकता में काम कौन करती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर करती है, लेकिन वो हेड ऑफ द स्टेट नहीं होते हैं। सारे काम यानी कि एग्जीक्यूटिव के हेड कौन होते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, और सारे काम उन्हीं के नाम से किए जाते हैं माय डियर फ्रेंड्स। ठीक है, तो याद रखिएगा सेकंड स्टेटमेंट गलत है। ऑल एग्जीक्यूटिव एक्शंस, जो भी सरकार में एक्शन लिए जा रहे हैं किसके नाम से लिए जाते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के नाम से लिए जाते हैं। ये बिल्कुल सही है first statement. President shall make rules for more convenient transaction, तो वन ओनली इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। यानी कि वो यहां से आपको क्या चेक करना चाह रहे हैं, वो आपके कॉन्सेप्ट क्लैरिटी को चेक करना चाहते हैं कि आपके अंदर में ये समझ है कि प्राइम मिनिस्टर कैसे काम करते हैं, हमारे यहां पर कौन सा मैकेनिज्म है, ये सारी की चीजों से रिलेटेड। ठीक है, तो सेकेंड स्टेटमेंट क्या है, गलत है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर क्या है, चीफ कम्युनिकेटर होते हैं आपके। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो डिसीजन ले रही है उसको प्रेसिडेंट को बताते हैं, प्रेसिडेंट को एडवाइस करते हैं, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो डिसीजन लेती है और प्रेसिडेंट फिर उसके ऊपर में डिसीजन लेते हैं। जितने भी एग्जीक्यूटिव एक्शंस हैं, जितने भी एग्जीक्यूटिव काम हैं, सारे के सारे कौन करते हैं, प्रेसिडेंट के नाम पर किए जाते हैं। Next question, the power of Supreme Court of India to decide disputes between centre and state falls under. अब सुप्रीम कोर्ट के पास में ना कई सारी पावर है। फॉर एग्जांपल एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन, जिसमें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या करते हैं, एडवाइस मांगते हैं सुप्रीम कोर्ट से आर्टिकल 143 के तहत में। तो ये सेंटर स्टेट की बात नहीं है, गलत है ना। दूसरी चीज अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन। अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन का मतलब क्या, अपील फाइल करी जा रही है। तो ये चीज हमेशा याद रखना कि सेंटर और स्टेट के मामले में अपील वाली बात नहीं है, ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है, यानी कि सेंटर और स्टेट के जो मामले हैं वो कौन सुनेगा, आपके सुप्रीम कोर्ट सुनेगी। इसमें मैंडेटरी नहीं है कि पहले आप निचली अदालत के पास जाइए फिर अपील करते हुए सुप्रीम कोर्ट के पास में आइए। ठीक है, तो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के अंदर में क्या है आपका सेंटर स्टेट के बीच में जो भी डिस्प्यूट होता है सुप्रीम कोर्ट उसको जो सॉल्व करता है। ठीक है, अब जैसे रिट ज्यूरिसडिक्शन है, रिट ज्यूरिसडिक्शन अगर देखा जाए तो किसके अंदर में आएगा, सेंटर स्टेट, ये आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट के पास में भी है एंड हाई कोर्ट के पास में भी है, है ना। जब आपके किसी भी राइट का क्या होता है, वायलेशन होता है, तब आप क्या करते हैं, यहां पर मूव करते हैं रिट ज्यूरिसडिक्शन के तहत में। सुप्रीम कोर्ट के पास में आर्टिकल 32 के तहत में, हाई कोर्ट के पास में 226 आर्टिकल के तहत में है, है ना। रिट ज्यूरिसडिक्शन। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन की हम बात कर रहे हैं, वो क्या है, जो ये कहता है कि सेंटर एंड स्टेट के जो डिस्प्यूट हैं उनको कौन करेगा, सुप्रीम कोर्ट उनकी सुनवाई करेगा। एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन आपको पता चला, जहां पर प्रेसिडेंट को क्या करना रहता है, एडवाइस करना रहता है। अपीलेट जुरिस्डिक्शन, मान के चलिए हाई कोर्ट ने कोई सजा दी या कोई जजमेंट सुनाई तो उसके साथ में सर्टिफिकेट भी देता है और उसके आधार पे क्या करते हैं आप, अपील करते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर में। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन कि भाई सेंटर स्टेट का मामला है तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट को क्या कर सकते हैं, वहां पर अप्रोच कर सकते हैं। और रिट जुरिस्डिक्शन जो फंडामेंटल राइट्स का मामला है तो आप सभी जानते हैं उसके अंदर में हाई कोर्ट के पास भी पावर है और सुप्रीम कोर्ट के पास भी पावर है। तो ऐसे हमने कई सारे पावर्स में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो Supreme Court has special advisory jurisdiction in matter which may specifically refer to it by President of India, ठीक है। बी इनकरेक्ट क्यों है? Appellate jurisdiction of Supreme Court can be invoked by a certificate granted by High Court concerned article 132, 133, 134, ठीक है। सी बिल्कुल सही है जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि सुप्रीम कोर्ट की एक्सक्लूसिव ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है किससे रिलेटेड, कोई भी अगर डिस्प्यूट होता है भारत की जो सरकार है, यूनियन गवर्नमेंट है और स्टेट और मल्टीपल स्टेट्स के बीच में, ठीक है। और डी स्टेटमेंट भी क्या है, इनकरेक्ट है, आर्टिकल 32 मैंने आपको बताया, ठीक है। नेक्स्ट जो है द पावर टू इंक्रीज, समझ में आ रहा है ना रिट वाला, article 32 of constitution extensive original jurisdiction to the Supreme Court in regard to enforcement of fundamental right. ये फंडामेंटल राइट के एनफोर्समेंट की बात कर रहा है, ये यहां पर सेंटर एंड स्टेट के रिलेशंस की या डिस्प्यूट की बात नहीं कर रहा है, ठीक है। Next question, the power to increase the number of जजेस in Supreme Court of India is vested in. बहुत ही इजी क्वेश्चन, आप कुछ देख सकते हैं। देखिए पॉलिटी की सबसे खास बात यह है कि इसमें अगर आप समय अपना लगा दें तो यहां से क्वेश्चंस जो आते हैं जनरली वो क्या होते हैं, सॉल्व होते ही होते हैं। तो किसके पास में पावर है? पार्लियामेंट के पास में पावर है। प्लीज याद रखिएगा, पार्लियामेंट समय समय पर क्या करती है, एक्ट लाकर इसके नंबर्स को इंक्रीज करती रहती है, ठीक है। तो power to increase the number of जजेस in Supreme Court of India ये किसके पास में है, पार्लियामेंट के पास में है, ठीक है। तो अभी अगर देखा जाए कितने हैं, 34 जजेस हैं किसके अंदर में, सुप्रीम कोर्ट के अंदर में, इंक्लूडिंग किसको, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को लेकर, ठीक है। चले तो पार्लियामेंट में अगर देखा जाए ओरिजिनल कितने थे पता है, 8 थे, फिर उसको इंक्रीज करने हमने क्या किया, 11 किया, फिर 11 से 18 किया, ठीक है, ठीक है, फिर 18 से 26 किया, फिर 31 किया, फिर 31 से 34 किया। ये भी याद रखिएगा, कई बार ये क्रोनोलॉजी भी पूछ लेते हैं, तो ये UPSC अगर डिफिकल्ट क्वेश्चन बनाना चाहेगा तो ये उससे तो पता है कि आपको ये पता है कि पार्लियामेंट क्या करता है, नंबर्स को इंक्रीज करता है। कब कौन सा नंबर इंक्रीज किया गया ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। आपसे कह देंगे कि ओरिजिनली जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की स्ट्रेंथ थी 31, तो आपको पता होना चाहिए कि भैया कहां से शुरू किया, 8 से शुरू किया हमने, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि which of the following are associated with planning in India. इनमें से कौन प्लानिंग से एसोसिएटेड है भारत के अंदर में? क्या फाइनेंस कमीशन प्लानिंग से? देखिए कई सारे बच्चे क्या करते हैं, मतलब लिबरल इंटरप्रिटेशन कर लेंगे इसकी कि जी साहब फाइनेंस कमीशन है वो बैठता है टैक्स डिवोल्यूशन इन सब चीज की बात करता है, तो एक तरह की प्लानिंग ही हो गई। नहीं, उसका मेन काम क्या है कि कैसे जो टैक्सेशन आया है, जो टैक्स आया है, जो रेवेन्यू, उसको रिसीट को कैसे क्या किया जाए, डिवैल्यूएट किया जाए। प्लानिंग से रिलेटेड नहीं है। प्लानिंग से रिलेटेड कौन काम करता है? The national development council, जहां पर भारत के पीएम हो गए, पूरी की पूरी यूनियन के क्या क्या में आपकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी, प्लस में हर स्टेट के मिनिस्टर हो गए, सीएम हो गए, ठीक है। ये क्या है, एग्जीक्यूटिव है। नो डाउट ये भी प्लानिंग करते हैं, रूरल डेवलपमेंट, अर्बन डेवलपमेंट, ये अपने अपने एरिया के अंदर में मिनिस्ट्री के अपनी अपनी स्कीम लेकर आते हैं, लेकिन क्या है, ये एग्जीक्यूटिव है, यानी कि मिनिस्ट्रीज क्या है जनरली क्या है, ये एग्जीक्यूट करती हैं। प्लानिंग तो कहाँ हो रही है, पार्लियामेंट में हो रही है। वहां पर क्या किया जाता है, लेजिस्लेशन लेकर आया जाता है, वहां पर क्या किया जाता है, बिल को पास कराया जाता है, डेलिब्रेशन होता है, डिस्कशन होता है। तो वन एंड फाइव इसका क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। नहीं मतलब वन नहीं, वन नहीं है, टू एंड फाइव इसका करेक्ट आंसर है, तो क्या होगा, सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा फाइनेंस कमीशन वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टैक्सेस से रिलेटेड है, ठीक है। Union of ministry of rural development, union ministry of urban development, वो प्लानिंग से एसोसिएटेड नहीं है। डेवलपमेंट काउंसिल और पार्लियामेंट ये क्या है, प्लानिंग से एसोसिएटेड है। समझ गए आप सभी के सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि which of the following are the function and functions of the cabinet secretariat. Cabinet secretariat का क्या काम है? क्वेश्चन के अंदर भी बहुत तगड़ा क्या है, कैच है कि preparation of the agenda of cabinet meeting. हाँ, कैबिनेट सेक्रेटेरिएट है तो कैबिनेट मीटिंग का क्या एजेंडा होगा उसकी प्रिपरेशन करेंगे। कैबिनेट जो कमिटीज हैं उनको क्या है, जो पेपर वर्क के अंदर में ये सारी चीजों में हेल्प करते हैं, असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन थर्ड ऑप्शन देखिए, allocation of financial resources to the ministries. <laughs> इतना बड़ा काम कैबिनेट सेक्रेटेरिएट करता है कि भैया जो पैसा मिनिस्ट्रीज को एलोकेट हो रहा है वो यहां से आएगा। ये तो क्या होता है भाई, बजट के अंदर में फिर वोटिंग क्यों होती है, डिस्कशन क्यों होता है, पार्लियामेंट क्या करता है फिर? तो ये गलत है। थर्ड गलत होते ये देखिए, ये गलत, ये गलत, तो क्या है, फर्स्ट बिल्कुल सही है, दोनों ऑप्शन है, तो वन एंड टू इसका करेक्ट आंसर है सी। मैं ये अप्रोच आपको इसलिए बताता हूं कि ये सही है, ये सही है, हर एक ऑप्शन को इसलिए मैं डिस्कस करता हूं, जिसके कारण मैं जब UPSC में कभी आप फंस जाओ कि अब समझ नहीं आ रहा, क्या करना है। तो वहां पर ऐसे अप्रोच से अगर आप चलोगे तो मान के चलिए आप दो ऑप्शन में आ गए कि या तो ए सही होगा या तो सी सही होगा, तो या तो आप छोड़ देते बिल्कुल जीरो नंबर, या तो जब आपको रिस्क लेना है, आपको पता है रिस्क लिए बिना नंबर ऑफ क्वेश्चंस ही उतने अटेम्प्ट नहीं होंगे जिससे आप पास कर पाओ, तो अब आपका रिस्क क्या हो गया, कम हो गया ना थोड़ा सा, कि एक कोई भी ऑप्शन आप लगाओगे तो 50% चांसेस हैं क्या होने के, सही होने के, ठीक है। तो सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। फाइनेंस मिनिस्ट्री फाइनेंशियल रिसोर्सेज से रिलेटेड देखती है, आप सभी को पता है, और पार्लियामेंट इसके ऊपर में वोटिंग करती है, बजट आता है, सारी चीजें, ठीक है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखते हैं इकोनॉमी से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। अच्छे क्वेश्चन आएंगे, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस है, इनको भी प्रैक्टिस करिए सॉल्व करने की। The terms marginal standing facility rate and net demand and time liabilities sometimes appearing in news are used in relation to. कितना ही बच्चा क्वेश्चन है, मतलब कितना ही हलवा क्वेश्चन है आप सभी के लिए, लेकिन जिसने नहीं पढ़ा वो परेशान हो जाएगा, कहेगा क्या पता मिलिट्री के अंदर में यूज हो रहा है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट, क्या पता सप्लाई एंड डिमांड के लिए हो। भैया सिंपल सी बात है, आप सभी को पता है ये किसकी बात कर रहा है, जो ओवरनाइट रेट पर क्या किया जाता है, लोन दिया जाता है आरबीआई के द्वारा बैंक को, और ये net demand and time liabilities, कितना एसेट है किसके पास में, बैंक के पास में। तो क्या है, बैंकिंग ऑपरेशंस के अंदर में ये टर्मिनोलॉजी यूज होती है। ए इसका करेक्ट आंसर है, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। लेकिन कई बार क्या है, ये आप अरे कहोगे अरे ये कहां से आ गया भाई, ये तो कम्युनिकेशन नेटवर्किंग से, जैसे एक आया था वो पब्लिक की वाला, आगे कभी जब क्वेश्चन आएगा तो होगा पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर, तो किसी ने पढ़ा नहीं था कि इंक्रिप्शन कैसे होती है, डिस्क्रिप्शन कैसे होती है, है ना। आप सभी को पता होना चाहिए कि जब हम क्लोज्ड चैट की बात करते हैं, इनक्रिप्टेड चैट की बात करते हैं, तो उसके अंदर पब्लिक की और प्राइवेट की का बहुत जिक्र होता है। तो पब्लिक की जैसी आया, बहुत सारे धुरंधर ऐसे थे, अरे भाई साहब हॉस्पिटल बनाना, स्कूल बनाना, ये सब किसके अंदर में आता, पब्लिक की के अंदर में आता। पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या है, पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर है, बहुत इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है। उस तरीके से उन्होंने आंसर लगा दिया था। तो UPSC कई बार इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन बनाता है, आपको चेक करता है कि भाई पढ़ रहे हो या नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है। कहता है नंबर लेना है तो ले लो, नंबर लूटने है तो लूट लो, ठीक है। तो ये उसका आंसर है, ए इसका करेक्ट आंसर है, marginal standing facility rate, net demand and वो लाइबिलिटीज क्या है, वो बैंकिंग से रिलेटेड है, है ना। तो जो ओवरनाइट बोरो होता है, बैंक जिस रेट पर बोरो करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, एमएसएफ बोलते हैं, है ना। क्लियर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी फैसिलिटी बेनिफिशियरीज को मिल सकती है किसके द्वारा? सर्विसेज ऑफ बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, जिनको बैंक साथी बोलते हैं। अब ऐसे समझिए, हमारे देश में बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा भी है जहां पर अभी भी क्या है, बैंक की ब्रांचेस नहीं खुली हैं। तो वहां पर हम क्या करते हैं ना, बैंक साथी अपॉइंट करते हैं जो घर घर जाते हैं और वहां से क्या है, कुछ चीजें एक्सेस कर पाते हैं। कौन? जो बेनिफिशियरीज हैं। वो क्या क्या एक्सेस कर पाएंगे भाई? अगर उनको कोई सब्सिडी मिल रही है या कोई पेंशन मिल रही है, उसको क्या कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं अपने गांव के अंदर में ही। बेनिफिशियरीज जो रूरल एरिया के अंदर में है, वो अगर चाहें तो कुछ पैसा जमा करना चाहते हैं अपने खाते में, क्योंकि ब्रांच नहीं है या तो उनको बहुत दूर जाना पड़ेगा। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन को हेल्प करने के लिए ऐसे कॉन्सेप्ट हमेशा आते रहते हैं। जैसे आप देखेंगे, हमने अभी रिसेंटली कई बार डिस्कशन में देखा भी है कि पोस्ट सिस्टम को भी इसके लिए क्या किया जा सकता है, यूज किया जा सकता है। तो याद रखिएगा, दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही है। सी इसका करेक्ट आंसर है। ये एनेबल करेगा बेनिफिशियरीज को कि वो क्या कर सकते हैं, सब्सिडीज ले सकते हैं, सोशल जो सिक्योरिटी के जो उनको बेनिफिट्स मिल रहे हैं उसको क्या कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं गांव में ही। और बेनिफिशियरीज जो है रूरल एरिया के अंदर में वो डिपॉजिट भी कर सकते हैं। मान के चलिए किसी का सेविंग है तो फाइनेंशियल इंक्लूजन हो रहा है ना उनका, ठीक है। तो याद रखिएगा, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट बैंक साथी वो ब्रांचलेस एरिया के अंदर में है, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट जो है आपका स्टैट्यूटरी रिजर्व रिक्वायरमेंट्स की बात करना है। अब ये अगर आपको टर्म पता है, नाम से समझ रहे हो, इंडियन इकोनॉमी के कंटेक्स्ट में स्टैट्यूटरी रिजर्व रिक्वायरमेंट ये किसकी बात कर रहा है पता है? सीआरआर और एसएलआर की बात कर रहा है एक तरीके से। सीआरआर क्या है? कैश रिजर्व रेशो, और एसएलआर, सीआरआर क्या है? इतना रिजर्व आपको कहां रखना पड़ता है? आरबीआई के पास रखना पड़ता है। और एसएलआर क्या है? आपको इतना पैसा, इतना रिजर्व में क्या रखना पड़ता है, अपने पास में रखना पड़ता है। तो क्यों रखना पड़ता है, यानी कि स्टैट्यूटरी रिजर्व रिक्वायरमेंट जो है ये क्यों की जाती है? ये इनेबल करता है सेंट्रल बैंक को कि कंट्रोल कर सके amount of advances the bank can create. पहले स्टेटमेंट ये देखिए, प्राइमा फेसी हमें ऐसा लगता है कि बिल्कुल सही बात है। दूसरा अगर देखा जाए, ये पीपल को जो है डिपॉजिट में जो पैसा है वो सेफ है, ये एहसास कराने के लिए, या फिर मान के चलिए अगर मैं आपसे कहूं कि भैया इतना पैसा आपको क्या करना है, बचा कर रखना है, इतना पैसा रिजर्व में रखना है, तो ये अल्टीमेटली क्या है, ये मतलब देखिए पहला एम तो क्या है कि भाई बैंक कितना पैसा लोन दे सकते हैं, यानी कि मेन मकसद क्या है इसका, मनी सप्लाई को कंट्रोल करना है, कम करना और घटाना। अगर मैं एसएलआर को बढ़ा रहा हूं, सीआरआर को बढ़ा रहा हूं, यानी कि मार्केट के अंदर में मनी सप्लाई को कम कर रहा हूं, इन्फ्लेशन में हम पढ़ते हैं।
अगर मैं इसको घटा दूं, क्या करूं, एसएलआर के रेट को घटा दूं कि भाई आज से दस रुपए की जगह सिर्फ तुम पांच रुपए रिजर्व रखो, यानी कि अब सामने वाले के पास में नब्बे की जगह पचानवे रुपए हो गए, वो और ज्यादा दे सकता है लोन के अंदर में, है ना। तो मेन ऑब्जेक्टिव तो क्या है, मनी सप्लाई को कंट्रोल करना है। वो बात अलग है कि इसके बाद में, यानी कि इसका डेरिवेटिव के रूप में निकल कर आता है क्या, कि जो बैंक में पैसा जमा हो रहा है वो भी सेफ हो जाता है। लेकिन प्राइमरी ये क्या कहते हैं ऑब्जेक्टिव या एम नहीं था इस स्कीम का, ठीक है। दूसरा अगर देखा to prevent the commercial bank from making excessive profit, नहीं ये तो बिल्कुल बहुत ही कहते हैं ना वेग और बकवास स्टेटमेंट एक तरीके से आप कह सकते हैं कि भाई आप कमर्शियल बैंक को ये कहना चाहते हो कि भाई साहब आप एक्सेसिव प्रॉफिट मत मंगाइए, इसलिए हम क्या कर, कहते हैं ये रिजर्व बनाकर रखेंगे, तो ये तो बिल्कुल गलत है। थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, है ना। तो याद रखिएगा थर्ड स्टेटमेंट गलत है, सेकंड मैंने ऑलरेडी आपको गलत बता ही दिया, तो वन ओनली क्या है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, वन ओनली इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। समझ में आ रहा है आप सभी को पहले स्टेटमेंट क्यों गलत है, मतलब पहले स्टेटमेंट क्यों सही है, क्योंकि जो पर्पस है स्टैट्यूटरी रिजर्व रिक्वायरमेंट का सिर्फ और सिर्फ मेन ये है कि बैंक कितना क्या कर सकते हैं, एडवांसेस क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि कितना अमाउंट वो बाहर दे सकते हैं, यानी कि मनी सप्लाई को इकोनॉमी में क्या करना, रेगुलेट करना, उसको क्या करना है, कंट्रोल करना है। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, ये है, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट क्या है, क्यों गलत है, क्योंकि इसका बिल्कुल भी ये मकसद नहीं है, वो बात अलग है कि इसके होने के कारण में, स्टैट्यूटरी रिजर्व रेशियो होने के कारण में, एसएलआर होने के कारण में, सीआरआर होने के, आपको क्या है थोड़ा सा रिलीफ फील होता है कि हाँ भाई इतना बफर है, यानी कि बैंक बैंकरप्ट नहीं होगा, रन ऑफ नहीं होगा, बिल्कुल भाग नहीं जाएगा। लेकिन ये सेकंड में हो रहा है, मेन पर्पस इसका ये नहीं था, ठीक है। थर्ड तो बिल्कुल गलत कि रिजर्व रिक्वायरमेंट क्या है कि एक्सेसिव प्रॉफिट ना कमाए, बिल्कुल गलत है ना। तो आप समझ गए, तो क्या होगा, वन ओनली इसका करेक्ट आंसर है। समझ रहे हो ना, मैं लॉजिक बहुत डिटेल में समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि स्टैट्यूटरी रिजर्व रिक्वायरमेंट के जो रेशियो बनाए गए हैं, मेन ऑब्जेक्टिव क्या था इनका, मार्केट में मनी सप्लाई को कैसे कंट्रोल किया जाए, बस, ठीक है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जो है आपका, if interest rate is decreased in an economy, क्या किया है आपने, इंटरेस्ट रेट को इकोनॉमी के अंदर में क्या किया है, डिक्रीज किया है, तो क्या होगा, क्या कंजम्पशन कम हो जाएगा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। भैया जब इंटरेस्ट रेट कम हो गया है, लोन थोड़ा सा सस्ते अमाउंट में मिलेगा तो कंजम्पशन तो बढ़ेगा ना।
यानी कि इस समय पे क्या किया जा रहा है, इन्फ्लेशन का उल्टा किया जा रहा है। जब इन्फ्लेशन होती है, महंगाई होती है, तो क्या किया जाता है, इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया जाता है। अभी इंटरेस्ट रेट को कम किया जा रहा है, यानी कि मार्केट मनी सप्लाई को इंक्रीज किया जा रहा है, कंजम्पशन इंक्रीज करना है। तो पहले स्टेटमेंट क्या है, गलत है, डिक्रीज नहीं होगा कंजम्पशन के अंदर में। क्या टैक्स कलेक्शन ऑफ गवर्नमेंट के अंदर में इंक्रीज होगा? डायरेक्ट नहीं कह सकते हैं, देखिए डायरेक्ट नहीं कहेंगे, वो बात अलग है। अब आप इसको आप जीएसटी से लिंक कर लीजिए कि भाई कंजम्पशन इंक्रीज होगा तो क्या होगा आपका डायरेक्ट वहां पर क्या नाम है जीएसटी का कलेक्शन भी इंक्रीज होगा, तो उसके कारण में गवर्नमेंट का क्या है टैक्स कलेक्शन भी इंक्रीज होगा। ये डेरिवेटिव है, ठीक है। अगला ऑप्शन भी देख लेते हैं, अगर ऑप्श-, अगले ऑप्शंस बिल्कुल ही सही नहीं लगे तो हम देख सकते हैं क्या है, increase the investment expenditure in economy, increase the total saving in the economy. अब आपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा क्या किया, कम कर दिया है, तो कम किया है तो आपका जो सेविंग इंटरेस्ट रेट है वो भी क्या होगा, कम होगा। बैंक ये थोड़ी कहेगा भैया सेव करने के मैं ज्यादा पैसे दे दूंगा आपको और मेरे से पैसे जो उधार लोगे उसके अंदर मैं कम रेट पर दे दूंगा, नहीं कहेगा। प्लस में जो मेन मकसद है इंटर, इंटरेस्ट रेट कम करने का वो क्या है, सप्लाई को बढ़ाना है। तो अगर आप सेविंग को बढ़ावा दे दोगे तो इकोनॉमी में सप्लाई कैसे इंक्रीज होगी, तो ये भी क्या है, बिल्कुल गलत है। अब ये दोनों ऑप्शन है, तो इसमें से ज्यादा बेहतर ऑप्शन कौन लग रहा है, क्योंकि क्या होगा, इंटरेस्ट रेट कम होगा तो आपने ये चीज देखा होगा, इन्वेस्टमेंट के लिए लोन लेना, इन्वेस्टमेंट के लिए लोन लेना वो क्या होगा, एक्सपेंडिचर इंक्रीज होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। लॉजिक समझ रहे हो ना सारे के सारे। जैसे टोटल सेविंग अगर मैं बढ़ने लग जाएगी तो मार्केट में मैं पैसा मार्केट में लेकर जाऊंगा ही नहीं, सिर्फ सेविंग अकाउंट में जमा करता रहूंगा, तो फायदा क्या है। तो इसलिए ये गलत और ये गलत। अब ये दोनों में अगर देखा जाए तो आप यकीन मानिए सबसे बेहतर आंसर कौन सा है या बेस्ट आंसर कौन सा है, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा, आप सभी जानते हैं कि इंटरेस्ट रेट जब कम हो रहा है तो लोन टेकिंग कैपेसिटी वो इंक्रीज होगी, लोन ज्यादा लिया जाएगा, जिसके कारण में क्या होगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा। तो सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो कौन सा एक्सपेंडिचर को आप नॉन प्लान एक्सपेंडिचर में रखेंगे। अब ये बजट के अंदर में क्लासिफिकेशन खत्म हो चुका है, अब ऐसा प्लान एक्सपेंडिचर और नॉन प्लान एक्सपेंडिचर नहीं है। प्लानिंग कमीशन खत्म होने के बाद से ही क्या हुआ है, ये चीज बिल्कुल खत्म हो चुकी है। प्लानिंग कमीशन इसके बारे में जिक्र किया करता था, तो डिफेंस का एक्सपेंडिचर हो गया, इंटरेस्ट पेमेंट हो गई, सैलरीज पेंशन हो गया, सब्सिडीज हो गई, ये सब किसके अंदर में आती है, नॉन प्लान एक्सपेंडिचर के अंदर में ही आता है। तो इसका सी इसका करेक्ट आंसर है। लेकिन फिर याद रखिएगा plan and non plan expenditure, ये जो सेग्रीगेशन है ये बिल्कुल खत्म हो चुका है, क्योंकि प्लानिंग कमीशन और आपका जो फाइव ईयर प्लान है वो क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है, तो ये वैलिड नहीं है। लेकिन फिर भी अगर डेफिनेशन देखना चाहो तो नॉन प्लान एक्सपेंडिचर के अंदर में डिफेंस के ऊपर में, इंटरेस्ट पेमेंट के अंदर में, सब्सिडीज, फूड फर्टिलाइजर्स के अंदर में, और जो प्लान एक्सपेंडिचर वो कौन सा है, जैसे for example electricity generation, ठीक है, जो प्लानिंग कमीशन करता था, ब्रिजेस बनाना, कैनाल बनाना, ठीक है, रोड बनाना, ये सब किसके अंदर आता था? प्लान एक्सपेंडिचर के अंदर में आता था। Next question, the sales tax you pay while purchasing toothpaste is a, अब ये क्वेश्चन भी नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि जीएसटी लागू होने के बाद में ये क्या हुआ है, खत्म, टाटा बाय बाय। लेकिन सेल्स टैक्स कौन सा टैक्स है? वो टैक्स जो सेंट्रल गवर्नमेंट अप्लाई करती है? नहीं, वो टैक्स जो सेंट्रल गवर्नमेंट इंपोज करती है बट कलेक्ट स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है। वो टैक्स जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा इंपोज किया जाता है लेकिन कलेक्ट कौन कर रहा है? सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है। या फिर वो टैक्स जो इंपोज भी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है और कलेक्ट भी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है। डी इसका क्या है? करेक्ट आंसर है। डी इसका करेक्ट आंसर है। तो बिफोर जीएसटी स्टेट के अंदर में क्या होता था, ये सारी चीजें होती थी, है ना। तो इसको क्या किया, जीएसटी ने सबज्यूम कर लिया है। क्या किया, सबज्यूम कर लिया अपने अंदर में। ये क्वेश्चन तो ऐसा है कि आप सबका आंख बंद करके इसका आंसर होना चाहिए। बैलेंस ऑफ पेमेंट की बात कर रहे हैं, मैंने ऑलरेडी बताया था बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या है। किसी भी कंट्री का इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का लेखा जोखा, उसको क्या बोलते हैं? बैलेंस ऑफ पेमेंट बोलते हैं। बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर में दो अकाउंट होते हैं, एक करंट अकाउंट होता है और एक कैपिटल अकाउंट होता है, है ना। कैपिटल अकाउंट, करंट अकाउंट के अंदर में क्या क्या चीजें होती है? एक जो आप गुड्स के अंदर में ट्रेड करते हो, यानी कि विजिबल गुड, यानी कि विजिबल, है ना। एक क्या होता है? इनविजिबल, जिसको हम क्या बोलते हैं? सर्विसेज भी बोलते हैं, है ना। और उसके बाद में क्या होता है? ट्रांसफर्स होते हैं, यानी कि करंट अकाउंट के अंदर में ये होता है। कैपिटल के अंदर में क्या क्या होता है आपका? जो लोन आप बाहर से ले रहे हैं, एफडीआई, एफआईआई, ये सब किसके अंदर में आता है? कैपिटल अकाउंट के अंदर। फिर कह रहा हूं करंट अकाउंट के अंदर में क्या क्या चीजें आती हैं, हमने तीन हिस्सों में क्लासिफाई कर दिया। इंपोर्ट एक्सपोर्ट तीन चीजों का हो रहा है। पहला गुड्स का इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा होगा, यानी कि जो सामान जिसको आप हाथ लगा सकते हो, विजिबल गुड्स, उसको आप भेजते भी होगे, खरीदते भी होगे। अब यही तो हम बात करते हैं ना कि जो गुड्स हम बेचते हैं और जो गुड्स हम खरीदते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, वो हमारा हमेशा क्या रहता है? डेफिसिट में रहता है, यानी कि हम इंपोर्ट ज्यादा करते हैं, एक्सपोर्ट क्या करते हैं? कम करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं? बैलेंस ऑफ ट्रेड भी बोलते हैं कई बार। इनविजिबल गुड्स यानी कि, या फिर कह लीजिए बैलेंस ऑफ इनविजिबल्स, जहां पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऑफ इनविजिबल यानी कि सर्विसेज कैसे करी जाती है, हम सर्विसेज कुछ प्रोवाइड भी कराते हैं, सर्विसेज को इंपोर्ट भी करते हैं। और बैलेंस ऑफ क्या है आपका? ट्रांसफर, कुछ रेमिटांस आएगा कुछ रेमिटांस जाएगा, तो उसका बैलेंस। ये क्या हो गया आपका, किसका हिस्सा है? करंट अकाउंट का हिस्सा है। और कैपिटल का मैंने आपको बता दिया, इन्वेस्टमेंट, एफडीआई, एफआईआई, लोन, ये सब चीजें उसके अंदर में काउंट होंगी। तो आपसे क्या पूछ रहा है? करंट अकाउंट के बारे में पूछ रहा है।
बैलेंस ऑफ ट्रेड बिल्कुल सही बात है, बैलेंस ऑफ इनविजिबल बिल्कुल सही बात है, स्पेशल ड्राइंग राइट और फॉरेन एसेट्स, दोस्त ये फॉरेक्स रिजर्व के अंदर में आता है और फॉरेक्स रिजर्व का करंट अकाउंट से कोई लेना देना नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? वन एंड थ्री इसका करेक्ट आंसर है, सी इसका करेक्ट आंसर। क्लियर है वाला कॉन्सेप्ट? मेरे ख्याल में बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए वाला कॉन्सेप्ट तो आप सभी को, ठीक है। तो याद रखिएगा फॉरेन एसेट हो गया, स्पेशल ड्राइंग राइट्स हो गया, ये सब चीजें किससे रिलेटेड है? फॉरेक्स रिजर्व से रिलेटेड है, फॉरेक्स रिजर्व से रिलेटेड है। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या है? जहां पर आप गुड्स, सर्विसेज और एसेट्स बिटवीन रेजिडेंट का जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है। तो करंट अकाउंट के अंदर में क्या क्या है? गुड्स का जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, सर्विसेज का जो ट्रेड हो रहा है और साथ में आपका ट्रांसफर पेमेंट्स हो रही है। कैपिटल के अंदर में क्या क्या है? FDI, FII, foreign investment, loans, ये सब चीजें आती हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, what does venture capital mean? अच्छा क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन का मतलब क्या है कि वेंचर कैपिटल का मतलब क्या है? आज short term capital provided to industries. तो याद रखिएगा वेंचर कैपिटल हम हमेशा बात करते हैं एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड, यानी कि हम बात करते हैं नए नए स्टार्टअप से रिलेटेड, जहां पर आप नए नए जो स्टार्टअप है उनको पैसा प्रोवाइड करते हो। क्या करते हो? पैसा प्रोवाइड करते हो कि भाई आपका जो आइडिया है हमें अच्छा लग रहा है, आप इसको क्या करिए, ग्रो करिए। तो इसका मतलब क्या है? वेंचर कैपिटल का मतलब क्या है? A long term startup capital provided to new enterprises. B अभी तक आपको समझ में आ चुका होगा कि कितने अच्छे, अगर आप पूरे साल लॉजिक से पढ़ो ना तो UPSC इतना भी हवाबाजी, देखिए पूछता है कुछ क्वेश्चंस बहुत हवाबाजी वाले पूछता है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनको आप अपनी नॉलेज और कॉन्सेप्ट से क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो वेंचर कैपिटल क्या है आपका? लॉन्ग टर्म स्टार्टअप कैपिटल है जो न्यू एंटरप्रेन्योर्स को दिया जाता है। तो बी इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट जो देखा जाए, द मेन ऑब्जेक्टिव क्या था ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान का। अब ये देखिए फाइव ईयर प्लान इस समय पर वैलिड नहीं है क्योंकि अब डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। ये लास्ट फाइव ईयर प्लान आप कह सकते हैं 2017 तक था, उसके बाद में डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। तो अब क्या है, जैसे अभी inflation, monetary policy committee, deflation, jobless growth, ये वर्ड्स बहुत ज्यादा है, CRR, SLR, repo rate, reverse repo, तो यहां से क्वेश्चन आने के ज्यादा चांसेस रहेंगे 2024 में। तो मेन ऑब्जेक्टिव क्या था ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान का, प्लीज याद रखिएगा, faster, sustainable and more inclusive growth था। फाइव ईयर प्लान से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं हमेशा, आगे भी पूछे जा सकते हैं कि फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में हमारा किस पे फोकस था, क्या इंडस्ट्रीज पे था, हैवी इंडस्ट्रीज पे था, या फिर मान के चलिए एग्रीकल्चर पे था, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। तो हमने एक कोशिश की थी कि जीडीपी को किस लेवल पर लेकर जाए, कैसे हमारी जो इकोनॉमी है वो इंक्लूसिव बने, ये सारी चीज़ों पे फोकस किया गया था। तो डी इसका क्या है, करेक्ट आंसर 2017 तक था, लास्ट फाइव ईयर प्लान था 2012 से 17 तक, ठीक है।
अब आते हैं कुछ इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस है, उनको देखते हैं फटाफट से। तो सबसे पहला अगर देखा जाए, consider the following countries, which of the above are members of Arctic Council. अब आपको आर्कटिक काउंसिल का थोड़ा सा भी जिक्र है, ये वैसे हमने द हिंदू में पढ़ा है, याद करिए कि भारत क्यों इंटरेस्टेड है आर्कटिक काउंसिल के अंदर में। और जब आपको आर्कटिक अगर रीजन के बारे में पता, आर्कटिक रीजन के आसपास में जो कंट्रीज है, आठ जो कंट्रीज हैं, उनके बीच में कोलैबोरेशन है, ये क्या है, आर्कटिक काउंसिल का। मैंने आपको हिंट भी क्या, आंसर भी बता ही दिया। तो कौन कौन सी कंट्रीज हैं जो आर्कटिक काउंसिल का हिस्सा है? तो देखिए आप सिर्फ ये ऑप्शन देखकर और आर्कटिक, आर्कटिक की लोकेशन को इमेजिन करिए और कहिए क्या जापान उसका हिस्सा है, ठीक है। थोड़ा सा अगर आपको आइडिया है तो सेकेंड स्टेटमेंट क्या है, ये गलत है, तो ये बचा, ठीक है, यानी कि वन फाइव डेनमार्क पक्का है और ये यूएस पक्का है, ठीक है। या तो रशिया होगा या तो क्या नाम है, आप देखिए ना, या तो फोर है या तो थ्री है, या तो रशिया या फिर इन दोनों में चॉइस आ गई। तो मेरे दोस्त आर्कटिक के बारे में तो आपने पढ़ा ही है कि आर्कटिक को सबसे ज्यादा कौन एक्सप्लोर कर रहा है, रशिया एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहा है इसकी। तो क्या हो जाएगा, वन थ्री एंड फाइव इसका करेक्ट आंसर है, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई थिंक मैं समझा पा रहा हूं आपको, आर्कटिक के बारे में पता है। फिर आपने कहा जापान तो बिल्कुल भी नहीं है, जापान नहीं है तो ए गलत हो गया, बी गलत हो गया, अब ये सी और डी में से कोई ऑप्शन होगा। पांचवा ऑप्शन दोनों में कॉमन है, वन ऑप्शन दोनों में कॉमन है, यानी कि ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है। अब रशिया होगा या फिर यूके होगा, तो आपको ये तो इतना पता है कि रशिया इस समय पर क्या कर रहा है, इसी रीजन के अंदर में तो क्या करना चाहता है, एक्सपेंड करना चाह रहा है ना, तो क्या हो जाएगा। और प्लस में मैं आपको मैप अगर दिखा दूं, ये देख लीजिए मैप, आप यहां पर देख सकते हैं कि आर्कटिक सर्कल क्या है, रशिया ये रहा, फिनलैंड ये रहा, स्वीडन, नॉर्वे, आइसलैंड, ग्रीनलैंड, ठीक है, जो डेनमार्क का, कनाडा, और ये देखिए अलास्का वाला जो रीजन है वो यूएस के अंदर, ठीक है। तो ये कंट्रीज हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, याद रखिएगा। नॉर्थ पोल में जो आर्कटिक रीजन की हम बात कर रहे हैं, याद रखिएगा एट कंट्रीज कौन कौन सी, Canada, Denmark, Finland, Iceland, Norway, Russia, Sweden and US. और ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, इस साल भी आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जो वेटलैंड इंटरनेशनल है उसका मेन कंजर्वेशन से रिलेटेड क्या काम है, सारी चीजों से रिलेटेड। तो it is an intergovernmental organisation formed by the countries which are the signatories to Ramsar Convention. दूसरा क्या है, ये काम करता है फील्ड लेवल पर और मोबिलाइज करता है नॉलेज को, जिससे आप क्या करें, कैसे वेटलैंड्स को बचाएं उसके ऊपर में। तो ये याद रखिएगा, ये हमारी जो आजादी हुई थी उससे पहले से चल रहा है, रामसर कन्वेंशन से पहले से, भला ये भले ही नाम चेंज हुआ है वेटलैंड्स इंटरनेशनल का, बट ये बहुत पहले से काम चल रहा है, ठीक है। तो ये रामसर कन्वेंशन के बाद में नहीं डेवलप किया गया, बाद में नहीं बनाया गया, तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है।
सेकेंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, क्योंकि ये जो वेटलैंड इंटरनेशनल है ये फील्ड लेवल पर क्या करता है, काम करता है, इंफॉर्मेशन को मोबिलाइज करता है। तो टू ओनली इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर है। तो wetland international only global not for profit organisation है जो कंजर्वेशन एंड रिस्टोरेशन के लिए, किसके लिए, वेटलैंड्स के लिए, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और वेटलैंड्स इंटरनेशनल, और उससे पहले जो था वो क्या है, 1937 से ही काम कर रहा है, ठीक है। इसको किस नाम से जानते थे, इंटरनेशनल वाइल्ड फाउल इंक्वायरी के नाम से जानते थे। फिर 1954 में हमने इसका नाम चेंज कर लिया, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to the grouping countries known as BRICS, consider the following statement. अब तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि ब्रिक्स क्या हो चुका है, एक्सपेंड हो चुका है। 2014 के एस्पेक्ट में ये सही है, अभी तो गलत है ना, क्योंकि साउथ अफ्रीका लास्ट कंट्री नहीं है ब्रिक्स की ग्रुपिंग को ज्वाइन करने के लिए आज अगर 2023 के अंदर में देखा जाए। क्यों? क्योंकि इसको एक्सपेंड कर दिया गया इस बार के समिट के अंदर में, है ना, याद करिए अभी पढ़ ही रहे हम लगातार। तो पहला जो फर्स्ट समिट हुआ था ब्रिक्स का रियो डी जेनेरियो में हुआ 2009 में, नहीं यार रशिया में हुआ था। ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, सेकंड बिल्कुल सही। साउथ अफ्रीका क्या है, लास्ट ज्वाइन करने वाला 2014 के अंदर में, तो टू ओनली इसका करेक्ट आंसर होगा। तो लेकिन अब क्या है, प्लीज याद रखिएगा, फिफ्टीन समिट के अंदर में हमने इसको एक्सपेंड कर दिया है। पांच मेंबर से कितने मेंबर हो चुके हैं, अब इलेवन मेंबर हो चुके हैं, यानी कि एक साथ हमने छह मेंबर्स को ऐड किया है। कौन कौन से, इजिप्ट है, ईरान है, सऊदी अरेबिया है, यूएई है, इथोपिया है, अर्जेंटीना है, इन सबने ब्रिक्स को ज्वाइन किया है और फुल मेंबरशिप इनकी एक्टिव हो जाएगी एक जनवरी 2024 से। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। पहले तो पांच हुआ करते थे तो आप तुरंत रट्टा मार के चले जाते थे, अब ग्यारह देश है तो आपको क्वेश्चन आएगा ही आएगा इस बार ब्रिक्स से रिलेटेड, ठीक है। और ब्रिक्स क्या है, इमर्जिंग इकोनॉमीज की ग्रुपिंग थी, ये भी UPSC में कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो बी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर है। क्या है, बी इसका करेक्ट आंसर है माय डियर फ्रेंड्स। तो याद रहेगा ये वाला कि अभी छह कौन कौन से देशों ने ज्वाइन किया है, ये क्वेश्चन तो भाई डायरेक्ट आपसे पूछा जाएगा, डायरेक्ट आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। Next, which of the following organizations bring out the publication known as World Economic Outlook? Magazine से क्वेश्चन आता है, रिपोर्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, तो कौन इसको निकालता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक किसके द्वारा निकाला जाता है, आईएमएफ के द्वारा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा ये मैगजीन, ये रिपोर्ट निकाली जाती है। तो ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएं। Recently a series of uprising of people referred to as Arab Spring originally started from. Arab Spring एक तरीके से आप हर जगह देख सकते हैं, जब भी जिक्र होता है तो ये प्रोटेस्ट की बात कर रहा है, है ना।
तो रिसेंटली अभी इसका बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है अलग अलग देशों के अंदर में, जो अरब वर्ल्ड के अंदर में, लेकिन ओरिजिनली कहाँ से शुरू हुआ था? ट्यूनीशिया से, याद रखिएगा। डी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। और ये 2010 में शुरू हुआ था, रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी, प्रोटेस्ट और वॉर से रिलेटेड, और फिर धीरे धीरे क्या हुआ, पूरे अरब के अंदर में फैल गया। ठीक है, क्लियर है। तो चलिए अब आगे वाले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। हमारे क्या किया, पॉलिटी कर लिया, इकोनॉमी कर लिया, इंटरनेशनल रिलेशंस कर लिए, अब environment, geography, science and tech, इन सब चीज़ों से रिलेटेड भी करते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए अब शुरू करते हैं अगले अपने पार्ट के ऊपर में। ऑलरेडी हम क्या कर चुके हैं, पॉलिटी के क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं, ऑलरेडी हम इकोनॉमी के क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं, और ऑलरेडी हम इंटरनेशनल रिलेशंस के भी क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं। तो अब हम क्वेश्चंस जो डिस्कस करेंगे वो कौन से डिस्कस करेंगे, आपके एंशिएंट एंड मेडिवल के क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं, अपने क्वेश्चंस को देखना शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है कि which of the following kingdoms were associated with the life of Buddha. कौन कौन से किंगडम बुद्ध की जीवन से क्या है, एसोसिएटेड हैं? अवंती है, गंधार है, कौशल है और मगध है। बताइए इसमें से कौन कौन से किंगडम आपके बुद्ध के जीवन से क्या है, एसोसिएटेड हैं। तो जब अगर आप बुद्ध के जीवन को पढ़ेंगे तो आपको एक श्रावस्ती का बहुत ज्यादा जिक्र देखने को मिलेगा, ऐसे आपको राजगीर का भी जिक्र देखने को मिलेगा। इन दोनों जगह पर क्या है, बुद्ध जी गए थे। अब श्रावस्ती जो है वो क्या है, कैपिटल है किसकी, कौशल की थी उस समय पर। श्रावस्ती वही जगह है जहां से मैं बिलोंग करता हूं, तो ये तो बिल्कुल सही है। और मगध राज मतलब राजगीर क्या है, मगध के अंदर में आपको देखने को मिलेगा, तो तीन और चार तो बिल्कुल आपको देखने को मिलेगा ही। अवंती और गंधार का नहीं है, तो तीन और चार यानी कि सी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। तो अगर मैं आपको बताऊं, कौशल और मगध एसोसिएटेड है बुद्ध के जीवन से। बुद्ध राजगीर भी गए जो मौर्यन एम्पायर का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, और राजगीर जो है जैन के लिए भी इंपॉर्टेंट है, प्लस में हिंदूज का भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और श्रावस्ती भी उनके द्वारा विजिट किया गया था। जो श्रावस्ती क्या है वो कौशल की क्या है, कैपिटल है। तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, सी हो जाएगा। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन देखा जाए कि मेडिवल समय पर जो महातारा एंड पट्टकिला, ये दो जो डेजिग्नेशन थे वो किसके लिए हुआ करते थे? क्या मिलिट्री ऑफिसर्स के लिए हुआ करते थे, विलेज के यानी कि गांव के जो प्रमुख यानी कि मुखिया मुखिया हुआ करते थे उनको कहा जाता था, या फिर जो वैदिक रिचुअल्स में स्पेशलिस्ट थे उनको कहा जाता था, या फिर जो चीफ होते थे क्राफ्ट गिल्ड्स के उनको कहा जाता था। तो याद रखिएगा महातरा और पत्तकिला ये आपको जो गांव के यानी कि मुखिया हुआ करते थे, हेडमैन हुआ करते थे, उनके लिए डेजिग्नेशन ये यूज की जाती थी। ठीक है, तो जो महातरा हुआ करते थे या महत्तर हुआ करते थे वो गांव के या फिर जो टाउन्स के थे रिप्रेजेंटेटिव हुआ करते थे, और पट्ट किला वो रिप्रेजेंटेटिव पता है किसके होते थे? किंग्स के, राजा के रिप्रेजेंटेटिव होते थे गांव के अंदर में। तो दोनों ही क्या हो गए, हेड हो गए ना विलेज के। तो याद रखिएगा ये इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि इबादत खाना फतेहपुर सीकरी के अंदर में किस लिए इस्तेमाल होता था, क्या काम था वो इबादत खाना का। अब बहुत सारे बच्चे इबादत खाना नाम सुनते ही इसको प्रेयर रूम के रूप में देख सकते हैं, जैसे सेक बी ऑप्शन बहुत सारे लगाएंगे, लेकिन ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। जब भी आप अकबर को पढ़ेंगे और जब भी आप फतेहपुर सीकरी को पढ़ेंगे तो वहां पर हमेशा इबादत खाना का जिक्र आएगा कि एक ऐसा हॉल जहां पर अकबर डिस्कशन किया करते थे वेरियस रिलीजियस स्कॉलर्स के साथ में, ठीक है। तो सी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो याद रखिएगा फतेहपुर सीकरी, जब आगरा से आप थोड़ा सा आगे जाते हैं तो फतेहपुर सीकरी आपको देखने को मिलता है। तो ये जो मीटिंग हाउस है ये कब बना था, 1575 में बना था, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है किस चीज से रिलेटेड, सत्रिया डांस से रिलेटेड है। Consider the following statement. Sattriya dance combination है म्यूजिक, डांस एंड ड्रामा का। ये सेंचुरीज ओल्ड, वैसे अगर मैं आपको बताऊं ये फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास का, यानी कि सेंचुरीज ओल्ड है, जो वैष्णवत के द्वारा किया गया, कहां पर, आसाम के अंदर में है। और तीसरे स्टेटमेंट क्या कहती है, यहां पर जो क्लासिकल राग और ताल का इस्तेमाल किया जाता है इस डांस के अंदर में, वो किसके द्वारा कंपोज किया गया है, तुलसीदास जी, कबीर जी और मीराबाई जी के द्वारा। तो ये तो यहां से हमें ये चीज समझनी चाहिए कि जो सत्रिया डांस है बहुत इंपॉर्टेंट है। इस साल भी पीआईबी जब मैं आपको एक बार पढ़ा रहा था तो मैंने इसके ऊपर डिस्कशन किया था। जो सत्रिया डांस है my dear friends, वो आसाम के अंदर में है, बिल्कुल सही बात है। और जब वो भक्ति मूवमेंट शुरू हुआ था ना, तो वैष्णविज्म को बढ़ाने के लिए, उसका प्रचार प्रसार करने के लिए इसका शुरुआत हुई थी। तीसरी चीज, यहां पर एक शंकर देव जी का जिक्र होता है, शंकर देव जी जिन्होंने बहुत सारे ऐसे गीत बनाए जिनका क्या किया जाता है, इसमें इस्तेमाल किया जाता था। डिवोशनल जो उनके सॉन्ग थे, जो भक्ति गीत थे, उन्हीं का इस डांस फॉर्म में यूज किया जाता है। तो याद रखिए थर्ड स्टेटमेंट क्या होगी, गलत होगी, क्योंकि शंकर देव जी आसाम से बिलोंग करता है, बिल्कुल सही। और सत्रिया म्यूजिक, डांस और ड्रामा, तो वन एंड टू इसका करेक्ट आंसर है। बी इसका क्या हो जाएगा my dear friends, correct answer हो जाएगा, ठीक है। तो सत्रिया डांस जिसके अंदर में क्या सत्राज का एस्टेब्लिशमेंट होता है, इसके द्वारा श्रीमंत शंकर देव जी के द्वारा, कब, फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर में और सिक्सटीन सेंचुरी में, ठीक है। तो पहले स्टेटमेंट बिल्कुल सही, सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही, थर्ड स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि सत्रिया नृत्य उसके अंदर में जो गाने यूज होते थे, जो गीत यूज होते थे, जिसको हम बरगीत भी बोलते हैं, वो किसके द्वारा कंपोज किए गए थे, शंकर देव जी और श्री श्री माधव देव जी के द्वारा, ठीक है, बस याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मतलब आपको मैच the following है कि एक जगह दी हुई है और एक स्कल्पचर दिया हुआ है कि ये कहां कहां पर एसोसिएटेड है। तो ममल्लपुरम का आप सभी ने जरूर जिक्र सुना होगा, देखा होगा। वो याद है जब क्या नाम है शी जिनपिंग साहब वो क्या नाम है सफेद कमीज पहने हुए थे, तो वो ममल्लपुरम ही गए थे, ठीक है, तो वो न्यूज में था। तो सबसे पहले स्टेटमेंट क्या है कि एक ग्रैंड इमेज है बुद्ध के महापरिनिर्वाण की, और साथ में बहुत सारे म्यूजिशियन है अगल बगल, और सॉरोफुल फिगर है उनके फॉलोअर के, बहुत दुखी हैं क्योंकि महापरिनिर्वाण की तस्वीर है। ये कहां पर है? अजंता में है। दूसरा क्या है कि एक बहुत बड़ी तस्वीर है, विष्णु जी का एक अवतार हुआ था जिसको हम वराह अवतार बोलते हैं, जहां पर क्या नाम है वो पृथ्वी को क्या है अर्थ को बचाते हैं, है ना। तो ये कहां पर है? माउंट आबू के अंदर में। और तीसरा है स्टेटमेंट है अर्जुनाज पेनांस या फिर डिसेंट ऑफ गंगा, ये स्कल्पचर आपको देखने को मिलेगा कहां पर? ममल्लपुरम में। तो याद रखिएगा, और कुछ याद करिए ना करिए, ये बिल्कुल सही है कि अजंता की केव्स के अंदर में आपको महापरिनिर्वाण की बुद्ध जी की वो आकृति ये देखने को मिलती है। Second statement my dear friends गलत है क्योंकि ये आपको ममल्लपुरम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, वराह अवतार की जो तस्वीर है वो आपको ममल्लपुरम में देखने को मिलेगी, और जो अर्जुना का पेनांस है या फिर डिसेंट ऑफ गंगा ये ममल्लपुरम में है। तो वन एंड थ्री इसका करेक्ट आंसर है, सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो पहले स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ग्रैंड इमेज ऑफ बुद्धा महापरिनिर्वाण की आपको अजंता केव में मिलेगी, और अजंता केव जो है किसका है आपके इकतीस थर्टी वन बुद्धिस्ट केव्स हैं अलग अलग, उनका कॉम्प्लेक्स है ये, और इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर में भी 1983 में देखा गया। सेकेंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि वराह अवतार आपको कहां पर देखने को मिलेगा, ये स्कल्प्टेड मिलेगा कहां पर आपको ममल्लपुरम के अंदर मिलेगा, और थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है। तो याद रखिएगा ममल्लपुरम है कहां पर, ये आपका तमिलनाडु के अंदर में, कोरोमंडल कोस्ट के अंदर में, ठीक है, याद रखिएगा। तो सी इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्या है, कलारी पयट्टू, इजीएस्ट क्वेश्चन, इससे इजी क्वेश्चन भला कोई हो सकता है क्या? कलारी पयट्टू क्या है? तो कलारी पयट्टू आप सभी जानते हैं, ये एंशिएंट मार्शल आर्ट है जो साउथ इंडिया में हमें देखने को मिलता है, और कलारी जो है आपका केरल से शुरू होता है और उसके बाद में इसका प्रचार प्रसार तमिलनाडु वगैरह में भी होता है, लेकिन ओरिजिन इसका केरल में होता है। और मैं तो जब केरल गया था तो वहां पर मैंने तो खुद से इसको देखा था, बहुत ही बेहतरीन है मार्शल आर्ट। तो डी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डांस फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब यहां से एक चीज आपको समझ में आ रही है कि आप जब थीम को देखेंगे तो आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड क्या क्या चीजें क्वेश्चन आ रहे हैं। एक डांस से रिलेटेड, अभी देखिए सत्रिया से आ चुका, ये भी आ गया। म्यूजिक से रिलेटेड क्वेश्चन, पेंटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन, टेम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आते हैं आर्ट एंड कल्चर में, और बहुत सारे बच्चे आप में से क्या करते हैं, आर्ट एंड कल्चर के ऊपर में सफिशिएंट समय देते ही नहीं है। वो कहते हैं आर्ट एंड कल्चर क्या करने की जरूरत है, वो तो भाई क्या करेंगे, करंट अफेयर देख लिया, आर्ट एंड कल्चर हो जाएगा जो जो न्यूज में। नहीं, आर्ट एंड कल्चर अपने आप में एक सब्जेक्ट है। भक्ति मूवमेंट, क्या भक्ति मूवमेंट आप सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है। तो ये सब चीजें क्या है आपके लिए my dear friends बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गरबा जी हाँ गुजरात के अंदर में होता है, बिल्कुल इसके अंदर में तो कोई गुंजाइश ही नहीं है। मोहिनीअट्टम क्या उड़ीसा में? नहीं my dear friends, ये क्या है, केरल के अंदर में। ये फेमिनाइन डांस थोड़ा सा आपको देखने को मिलता है। और यक्षगाना कर्नाटक के अंदर है, बिल्कुल सही बात है। तो वन एंड थ्री इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर है, सी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो अगर आप देखें तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही बात है, गरबा आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा गुजरात के अंदर में, तो आपने तारक मेहता उल्टा चश्मा देखते देखते सीख गए होंगे, समझ गए होंगे। फिर उसके बाद मोहिनीअट्टम केरल के टेम्पल्स में हमें देखने को मिलता है, फेमिनाइन डांस हमें फॉर्म देखने को मिलता है। और थर्ड स्टेटमेंट आपका यक्षगाना ट्रेडिशनल फोक डांस है आपके कोस्टल कर्नाटका में आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर में रामायण और महाभारत का डिपिक्शन किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो क्या हो जाएगा, सेकंड जो पेयर था वो करेक्ट नहीं था, वन एंड थ्री इसका करेक्ट आंसर है। ठीक, चलें अगले उस पर। नेक्स्ट है बुद्धिस्ट हिस्ट्री से रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट साइट से रिलेटेड क्वेश्चन है कि भाई ताबो मोनेस्ट्री और टेम्पल जो कॉम्प्लेक्स है वो स्पीति वैली में लोकेटेड है। लोहोत्सवा टेम्पल नाको के अंदर में जो है वो जंस्कार वैली में है, और अलची जो टेम्पल है वो लद्दाख के अंदर में है। तो याद रखिए, मतलब ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड, लेकिन आते हैं ऐसे क्वेश्चन। तो ये जो नाको है ये कहां पर है आपका, किन्नूर वैली में है, आपके जंस्कार वैली में नहीं है। तो सेकंड गलत है, सेकंड गलत, सेकंड गलत, इसका सही है वन एंड थ्री, दोनों की दोनों तीनों मतलब दोनों स्टेटमेंट क्या है करेक्टली मैच्ड है। एग्जैक्ट वैली के अंदर में लोकेशन में क्या है ये वहां पर इस क्वेश्चन में है। तो 2014 के क्वेश्चंस आप देखिए, थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चन भी है, कुछ क्वेश्चंस तो स्ट्रेट फॉरवर्ड इजी क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट जैसे क्वेश्चन है Bijak. Bijak is a composition of teaching of Sant Dadu Dayal ji. अब अगर किसी ने भी कबीर जी को पढ़ा है तो उनकी कॉम्पोजिशन के अंदर बीजक का जिक्र हमेशा सुना होगा, हमेशा, ऐसा कोई हो ही नहीं सकता जिसने ना सुना हो। तो Bijak is a composition of the teachings of Sant Dadu Dayal ji, गलत है, किसकी है, कबीर जी की है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो philosophy of Pushti Marg was propounded by Madhvacharya ji, नहीं, जो पुष्टि मार्ग है भक्ति मूवमेंट के अंदर में, और जब हमारे यहाँ पर हम स्कूल की फिलोसफीज को देखते हैं तो वहां पर जो भक्ति मार्ग है वो किसके द्वारा, वल्लभाचार्य जी के द्वारा हमें देखने को मिलता है, ना कि माधवाचार्य जी के द्वारा। तो सेकंड भी गलत है, डी इसका करेक्ट आंसर है। क्या है, डी इसका करेक्ट आंसर है। तो Bijak best known of the compilation of Kabir ji, ठीक है। दूसरा क्या है, द फिलोसफी ऑफ पुष्टि मार्ग, ये वल्लभाचार्य जी के द्वारा किया गया था। पुष्टि मार्ग का मतलब क्या, path of nourishing flourishing, also known as the Pushti Sampradaya, ठीक है, या फिर उसको वल्लभा संप्रदाय भी बोला जाता है। नेक्स्ट जो है आपका, a community of people called Manganiyars is well known for their. तो मंगनियर्स जो कम्युनिटी है, ये क्योंकि मैं राजस्थान जब गया था तो मुझे वहां पर देखने को मिलता है ये म्यूजिकल ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं। तो मंगनियर्स एक कम्युनिटी है पीपल की जो किससे रिलेटेड है, music tradition in north east में, ठीक है, फॉर देयर म्यूजिकल ट्रेडिशन। तो बी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। तो ये रॉयल जो राजपूत कोर्ट्स होते थे वहां पर म्यूजिशियन का रोल प्ले किया करते थे, खासतौर पे थार डेजर्ट में आपको देखने को मिलेगा, तो प्लीज याद रखिएगा, एग्जाम के लिए आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है आपका, with reference to cultural history, Panchayatan refers to, क्या मतलब है पंचायतन का? पंचायतन का क्या मतलब? अब आप देखिए ना, स्ट्रक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन है। जब मैं आपको उस दिन टेम्पल आर्किटेक्चर के बारे में पढ़ा रहा था तब आप सब कहते हैं अरे सर ये क्या पढ़े, पंचायतन। पंचायतन क्या है? क्या है रिलीजियस सेक्ट है क्या? कई लोग कंफ्यूज रखते हैं पंचायत और विलेज के अंदर में जो सभा लगती है उससे। और क्या है, style of temple construction, administrative functionary. तो याद रखिएगा सी इसका करेक्ट आंसर है, पंचायतन। टेम्पल आर्किटेक्चर की हम बात कर रहे हैं इसके अंदर में, सी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है माय डियर फ्रेंड्स, ठीक है। Panchayatan is a style of temple construction that has a central shrine surrounded by four other shrines, है ना। तो दशावतार दियोगढ़ कहां पर, उत्तर प्रदेश में, वो हमें बहुत बढ़िया एग्जाम्पल दिखता है पंचायतन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर का, ठीक है, याद रखिएगा, सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट अगर देखा जाए, आप सभी को कई बार मैं बोलता हूं कि हमारे इंडियन फिलोसफी के अंदर में छह स्कूल देखने को मिलते हैं, है ना, छह स्कूल देखने को मिलते हैं, न्याय, संख्या, सारी चीजें हमने देखा, मीमांसा, वेदांता। उसके अंदर में कौन सा बिलोंग नहीं करता है? अगर आपको पता है, डिटेल में भी ना पता हो, सिर्फ आपने मोटा मोटा ऊपर ऊपर नजर दौड़ाई हो छह स्कूल के बारे में, तो भी आपको पता चल जाएगा कि लोकायत और कपालिका ये नहीं है, मीमांसा और वेदांता दोनों है पेयर, न्याय और वैशेषिका दोनों है, संख्या और योग दोनों है, सी ये पेयर नहीं है, ये पेयर फॉर्म नहीं करता है six system of Indian schools के अंदर में। तो सिक्स सिस्टम अगर देखा जाए, ठीक है, जिसको हम षड दर्शन भी बोलते हैं। अब आपसे पूछ ले षड दर्शन, तो आप कहेंगे अरे ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है। षड का मतलब क्या है, छह।
फिलोसफी, सिक्स फिलोसफीज की बात कर रहा है। कौन कौन से, जिसके अंदर में देखेंगे न्याय है, लॉजिकल थिंकिंग, वैशेषिका रियलिस्टिक होने की बात करते हैं, संख्या प्रकृति और पुरुष की बात करते हैं, ये हमने पढ़ा था, योग जिसके अंदर में वो प्रकृति की बात करते हैं, मीमांसा और उसके बाद में वेदांता, है ना। छह स्कूल आपको वैसे तो मेरे ख्याल में डिटेल में पढ़ना चाहिए इनके बारे में, एग्जाम में ये डायरेक्ट आएंगे, पढ़ना चाहिए, ठीक है। चलें तो अगला जो देखा जाए, जो हम नेशनल मोटो देखते हैं, सत्यमेव जयते, हमारे नेशनल एम्बलम में हमें देखने को मिलता है, वो हमने कहां से लिया? कथा उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद, अरित्रिया और मुंडका। तो ये तो इजीएस्ट क्वेश्चन है, मुंडका उपनिषद से हमने ये चीज ली है, तो डी इसका क्या है my dear friends, correct answer हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सत्यमेव जयते, ठीक है, मुंडका उपनिषद से हमने इसको लिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए, consider the following towns of India, इसमें से कौन से टाउन आपके ट्रेडिशनल साड़ी या फैब्रिक के लिए क्या है, फेमस है। अब जीआई टैग जब न्यूज में आता है तो क्या होता है, ऐसी चीजें क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते रहते हैं। भद्राचलम, चांदेरी, कांचीपुरम, करनाल। क्या आपने करनाल साड़ी कहीं सुना है? भद्राचलम साड़ी सुना है? चांदेरी साड़ी जरूर सुना होगा, कांचीपुरम साड़ी जरूर सुना होगा, और दोनों को ही क्या मिला हुआ है, जीआई टैग मिला हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, two and three, two and three यानी कि बी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो भद्राचलम साड़ी के लिए फेमस नहीं है, ये बहुत ही बड़ा धार्मिक स्थल है, आपको कहाँ पर, तेलंगाना में देखने को मिलेगा, ठीक है। और श्री राम टेम्पल यहाँ पर आपको देखने को मिलता है भद्राचलम के अंदर में। चांदेरी, जी हाँ बिल्कुल सिल्क की साड़ी होती है। कांचीपुरम, ये भी बहुत बढ़िया सिल्क की साड़ी है, बहुत फेमस है ये भी, ठीक है। करनाल हरियाणा के अंदर में ये डेयरी इंस्टीट्यूट से रिलेटेड, यहाँ पे साड़ी का कोई लेना देना नहीं है। नेक्स्ट अगर देखा जाए, कंसिडर द फॉलोइंग लैंग्वेजेस, ये तो द हिंदू से पढ़े हुए लोग क्वेश्चन कर देंगे, क्लासिकल लैंग्वेजेस से रिलेटेड क्वेश्चन है कि इसमें से कौन कौन सी लैंग्वेजेस क्लासिकल लैंग्वेज क्या है, घोषित है। जब हम नेशनल लैंग्वेज की बात करते हैं, मैं जब नेशनल लैंग्वेज टॉपिक पढ़ाता हूं तब हमेशा मैं ये बताता हूं कि क्लासिकल लैंग्वेज भी जरूर कर लीजिएगा। तो क्या कन्नड़ है? बिल्कुल है। तेलुगु है? क्या गुजराती है? नहीं, ठीक है। तो याद रखिएगा टू एंड थ्री इसका करेक्ट आंसर है। तो हमारे यहाँ पर अगर देखा जाए छह लैंग्वेजेस क्लासिकल लैंग्वेजेस का उनको क्या है, दर्जा मिला हुआ है। मैं फिर कह रहा हूं ऑफिशियल लैंग्वेज में कंफ्यूज मत होइएगा, या फिर आप सभी के सभी उसमें जो एट शेड्यूल में मेंशन है उसमें कंफ्यूज मत होइएगा, वो भी पढ़ना है। साथ में क्लासिकल लैंग्वेजेस कौन कौन सी है, तमिल है, संस्कृत है, कन्नड़ है, तेलुगु है, मलयालम है, ओडिया है। तो गाइडलाइंस क्या क्या है कि भाई साहब एक तो ये बहुत पुराने होनी चाहिए, पंद्रह सौ से दो हज़ार साल पुरानी होनी चाहिए, ये अपनी खुद की होनी चाहिए, कहीं से कॉपीड नहीं होनी चाहिए, यानी कि बोरोड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और अगर इसको मान के चलिए किसी को क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा मिलता है तो एक रिसर्च इंस्टीट्यूशन प्लस में मतलब क्या नाम है पीएचडी, ये सब चीज़ों के ऑप्शंस भी इन लैंग्वेजेस में आपको मिलते हैं, ठीक है।
तो हम एनवायरनमेंट से रिलेटेड अब क्वेश्चंस को देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले अपना क्वेश्चंस देखते हैं एनवायरनमेंट से रिलेटेड। तो चलिए अपने क्वेश्चंस को देखते हैं फटाफट से। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, if you walk through the countryside you are likely to see some birds talking alongside the cattle to seize the insects disturbed by their movement through grasses. क्या कह रहे हैं? If you walk through countryside, आप जब घूमेंगे तो आपको बहुत सारी ऐसी बर्ड मिलेंगी जो स्टॉक करेंगे अलोंग साइड किसके, कैटल के, जिससे वो जैसे ही वो चल रही होते हैं, मतलब जो कैटल हैं जब चल रहे होंगे तो वो जब ग्रासेस के थ्रू चल रही होते हैं तो उसके कारण में इंसेक्ट्स जो कीट पतंगे हैं वो क्या है, उड़ेंगे, उधर से निकलेंगे, मूवमेंट करेंगे, और जैसे ही मूवमेंट करेंगे तो ये बर्ड तुरंत उनको क्या करेंगे, खा लेंगे। तो ऐसे कौन कौन से, देखिए कितना अच्छे तरीके से देखा गया। तो which of the following is are such birds, ठीक है, कि आप ऐसे कौन से बर्ड, यानी कि सिम्बायोटिक रिलेशन हो गया ना, ठीक है, एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं। तो क्या painted stork, common myna, black necked crane, ये आपको इनमें से कौन सा? तो पेंटेड स्टॉक क्या है, मछली खाती है, फिश खाते हुए आपको दिखेंगे। तो पहले तो गलत है, फिश खाते हुए दिखेंगे तो आप खुद सोचिए ग्रासेस में तो है ही नहीं दूर दूर तक, तो पहली गलत बिल्कुल, ठीक है। अब सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है क्योंकि देखिए इसमें भी है, इसमें भी है, है ना, तो टू तो बिल्कुल सही है। ब्लैक नेक्ड क्रेन ये भी नहीं है, तो थर्ड स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि ये आपको आ, आ, पत्तियां वगैरह खाते हुए दिखेंगे, ठीक है। तो सेकंड ओनली सही है इसका, थर्ड स्टेटमेंट सही नहीं है। तो क्या होगा, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर है, बी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, बी इसका करेक्ट आंसर है टू ओनली। याद रखिएगा पेंटेड स्टॉक वो फिश ईटिंग बर्ड है, तो पहली बात तो बिल्कुल भी सही नहीं है। आईयूसीएन स्टेटस इसमें लिखा है नियर थ्रेटेंड, आप देख सकते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट करेक्ट है, कॉमन माइना जो इंसेक्ट्स को खाते हैं और इसको देखा ये नेटिव है साउथ एशिया के अंदर में, लीस्ट कंसर्न है। और जो आपका स्टेटमेंट थ्री है ब्लैक नेक्ड क्रेन, वो प्लांट्स और इंसेक्ट्स को जो वाइल्ड में है, यानी कि ना कि फील्ड के अंदर में, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो क्या हो जाएगा, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो if you travel through the Himalayas, आप हिमालय में जब जाते हैं तो you are likely to see which of the following plants naturally growing there. Oak आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है, रोडो आपको देखने को मिलेगा या सैंडलवुड। अब सिर्फ एक ऑप्शन अगर आपको पता है कि सैंडलवुड आपको देखने को नहीं मिलेगा, चंदन की लकड़ी, तो आप तुरंत क्या करोगे कि हाँ जी थर्ड स्टेटमेंट गलत है, थर्ड गलत है, थर्ड गलत है, तो क्या हो जाएगा वन एंड टू ओनली इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि अगर हम ट्रेवल करते हैं हिमालय की तरफ में तो ओक रोडो हमें दोनों देखने को मिलेगा, लेकिन सैंडलवुड हमें साउथ में इंडिया में देखने को मिलता है, हिमालयन बेल्ट में देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, तो हिमालयन वेजिटेशन के अंदर में देखा जाए टुंड्रा रीजन हम कहते हैं इसको, ठीक है, we see from the tropical to tundra region, सारी के सारी चीजें देखने को मिलती हैं। बस याद रख लीजिएगा, कभी कभार वेजिटेशन से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ जाता है, बट ये इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन था नहीं, क्योंकि सैंडलवुड का जैसे ही आपको पता है ये गलत, ये आपका सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन लाइकेंस, ये तो इतनी बार UPSC को एनवायरमेंट इकोलॉजी में सबसे अगर फेवरेट कोई चीज लगती है तो ये लगता है कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लो। तो इकोलॉजिकल सक्सेशन होता है, यानी कि मान के चलिए जहां पर सब कुछ खत्म हो चुका है तो दोबारा से वहां पर लाइफ को शुरू करना, ठीक है, इवन रॉक के ऊपर में लाइफ को शुरू कर सकते हैं। ये क्या है सिम्बायोटिक रिलेशन, सिम्बायोटिक एसोसिएशन किसका है? तो याद रखिएगा एल्गी एंड फंजाई, ठीक है, बी इसका करेक्ट आंसर है। तो कई बार ये पूछा जाता है, ठीक है, एल्गी एक मतलब क्या नाम है, लाइकन एक कंपोजिट ऑर्गेनिज्म हो गया जो फंगस के रूप में है, ठीक है, और आपका साथ में क्या रहता है, एल्गी रहता है, ठीक है। तो याद रखिएगा बी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है, एल्गी और फंजाई के बीच में ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। क्लियर है, बस और ज्यादा करने की जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अच्छा क्वेश्चन है, consider the following international agreements. इनमें से किसके अंदर में बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड क्या है एस्पेक्ट है, या फिर कौन सा एग्रीमेंट या कन्वेंशन बायोडाइवर्सिटी की बात करता है? तो international treaty on plant genetic resource for food and agriculture, यानी कि आप क्या कर रहे हो, फूड एंड एग्रीकल्चर के अंदर में प्लांट डाइवर्सिटी की बात कर रहे होगे क्या? बिल्कुल करते हैं। तो इंटरनेशनल ट्रीटी अगर आप इसके सेक्शंस को देखेंगे तो प्लांट की या फिर बायोडाइवर्सिटी की बात करता है। United Nation convention to combat desertification, desertification को क्या नाम है कॉम्बैट करने के लिए एकमात्र इलीगल, मतलब क्या नाम है एकमात्र लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है, बिल्कुल सही बात है। और डेजर्टिफिकेशन से बचाना है, क्यों? क्योंकि बायोडाइवर्सिटी को भी बचाना है। और नेक्स्ट क्या है, वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन। तो तीनों के तीनों ही दोस्तों क्या है, बायोडाइवर्सिटी की बात करते हैं। तो डी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। अगर एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन देखना चाहें तो international treaty on plant genetic resources for food and agriculture, उनका आर्टिकल सिक्स क्या कहता है, treaty on sustainable use of plant genetic resources, जिसका मतलब क्या है, have a bearing on biodiversity. उसके बाद देखा जाए स्टेटमेंट टू देखिए, United Nations convention to combat desertification किससे रिलेटेड है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी से रिलेटेड है, बिल्कुल सही बात है।
और थर्ड स्टेटमेंट भी अगर देखा जाए तो हेरिटेज कन्वेंशन जो क्या है, पांच कन्वेंशन हुई है बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड, उनमें से क्या है, एक है, ठीक है। तो ये भी आप देख सकते हैं। तो इजी क्वेश्चन था ये, स्ट्रेट फॉरवर्ड डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्या कैसे कैसे कह रहे हैं कि आपको ना कंजर्वेशन करना है, बायोडाइवर्सिटी का आपको कंजर्वेशन करना है, जहां पर इंसान यानी कि ह्यूमन एंड बायोडाइवर्सिटी ये दोनों चीजों का क्या है, एक साथ रहकर कंजर्वेशन होगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी क्या हो सकती है? देखिए कंजर्वेशन तो आप क्या कर रहे हो, नेशनल पार्क में भी कर रहे हो, कंजर्वेशन तो आप क्या है बोटानिकल गार्डन में भी कर रहे हो, कंजर्वेशन तो आप जू में भी कर रहे हो, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में भी कर रहे हो, लेकिन जहां पर ह्यूमन एंड एनिमल्स बायोडाइवर्सिटी दोनों एक साथ रहें, वो क्या है, हम बार बार बात करते हैं किसका, बायोस्फीयर रिजर्व्स की हम बात करते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व नेशनल पार्क में माय डियर फ्रेंड्स आपका ह्यूमन एक्टिविटी ना के बराबर रहती है, ठीक है। और ये ट्रेडिशनल ह्यूमन लाइफ की बात कर रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ और कंजर्वेशन, तो याद रखिएगा ए इसका करेक्ट आंसर है। समझ में आ रहा है क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, the most important strategy for, कौन सी इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी है किस चीज के लिए, कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी की कंजर्वेशन के लिए together with traditional human life, यानी कि इंसान का भी वहां पर क्या है, एंगेजमेंट है। तो बायोस्फीयर रिजर्व को जब हम पढ़ते हैं तो हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यही पढ़ते हैं ना कि इसके अंदर में ह्यूमन कैसे बायोडाइवर्सिटी को, कैसे एनवायरमेंट प्रोटेक्शन के अंदर में, कंजर्वेशन के अंदर में क्या कर सकता है, हेल्प कर सकता है। तो ए इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर है। तो बोटैनिकल गार्डन्स क्या है, जहां पर प्लांट को गैदर किया जाता है सिस्टमेटिकली स्टडी के लिए, ठीक है। They often imitate a number of naturally occurring ecosystem. National park मैंने ऑलरेडी बताया, ह्यूमन एक्टिविटी नहीं होती है यहाँ पर, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो सबसे बेस्ट आंसर क्या है, ए इसका करेक्ट आंसर। <coughs> बायोस्फीयर रिजर्व किसके लिए, कि बायोडाइवर्सिटी का कंजर्वेशन करना है बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर में, with plant and animal and of unusual scientific and natural interest, ठीक है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको कहां कहां पर कोरल रीफ्स देखने को मिलेंगे। वो आपने तस्वीर देखी होगी रंग बिरंगे, जब आप उसके अंदर में डाइव करते हैं पानी के अंदर में, तो रंग बिरंगी वीडियोस, वो रंग बिरंगे से कोरल रीफ्स आपको देखने को मिलते हैं। तो भारत में कहाँ कहाँ, ये ऑलरेडी एक बार क्वेश्चन दोबारा आ चुका है। तो अंडमान एंड निकोबार में मिलेगा, जी हाँ, तभी तो लोग डाइविंग करने के लिए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। गल्फ ऑफ कच्छ में मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। गल्फ ऑफ मन्नार में मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। सुंदरबन में नहीं मिलेगा।
स्ट्रेट फॉरवर्ड इजी क्वेश्चन है, कोई रीजनिंग या कुछ भी नहीं। आप जब कोरल रीफ्स आप पढ़ते हैं तो वहां पर आपको पता है कि सुंदरबन में आपको देखने को नहीं मिलते, तो वन टू एंड थ्री इसका करेक्ट आंसर है, ए इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो coral reefs is an under water ecosystem characterised by reef building corals, ठीक है, जहां पर क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट एक साथ आ जाते हैं, तो अंडमान निकोबार में, गल्फ ऑफ कच्छ में, गल्फ ऑफ मन्नार में कोरल रीफ्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो एक वो आप सभी को पता होगा पॉलिप्स, वो आप सभी ने वर्ड सुना होगा, कोरल ब्लीचिंग, ये सारी चीज़ें वर्ड प्लीज़ याद रखिएगा। मड फ्री होना चाहिए, थोड़ा सा वार्म वाटर होना चाहिए, है ना, मतलब इतना भी गर्म नहीं कि बिल्कुल ही वार्म हो जाए, वार्म हो जाएगा तो और दिक्कत है, ठीक है। और कोरल रीफ्स क्या है, कई कई प्रकार के होते हैं, एक बैरियर होता है, एक फ्रिंजिंग होता है, अटॉल होता है। अब ये यार कॉन्सेप्ट है डायरेक्ट, अगर आप एनवायरनमेंट की बुक उठाकर देखोगे तो आप डायरेक्ट वहां पर कोरल रीफ्स पढ़ोगे, ठीक है। लेकिन बच्चे क्या करते हैं, कहते हैं भाई साहब हम तो क्या करेंगे, करंट अफेयर की मैगजीन से कर लेंगे, मोर देन सफिशिएंट है। नहीं सफिशिएंट है दोस्त। नेक्स्ट है Animal Welfare Board of India was established under the Environment Protection Act 1986। National Tiger Conservation Authority एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। National Ganga River Basin Authority वो प्राइम मिनिस्टर के द्वारा चेयर की जाती है। तो ये तो अभी हम चीता के प्रोजेक्ट में अंदर में बार बार देख रहे हैं कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, बिल्कुल सही बात है। Animal Welfare Board Environment Protection Act के तहत नहीं, ये जो क्रुएलिटी वाला एक्ट है ना, प्रिवेंशन ऑफ एनिमल क्रुएलिटी, उसके तहत में स्टैब्लिश हुआ था। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, गलत है। फर्स्ट स्टेटमेंट गलत, तो ये भी गलत, ये भी गलत। अब या तो ये होगा, बी होगा, या तो सी होगा। तो याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या है, two and three. Third statement भी सही है, ठीक है। कई बार जब मैं आपको पढ़ाता हूं तो मैं कई बार बोलता हूं कि एक्ट को जरूर याद कर लेना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं, एक्ट से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सा एस्टेब्लिशमेंट किस एक्ट के तहत में हुआ है। तो Animal Welfare Board of India 1962 में एस्टेब्लिश किया गया, कौन से एक्ट के तहत में, Prevention of Cruelty to Animals Act. अब इस समय स्ट्रीट डॉग्स के कारण में ये एक्ट बहुत ज्यादा क्या है, न्यूज में है। प्लस में ये जब जलीकट्टू हम देख रहे थे, कंबाला हम देखते तो उस समय क्या रहता है, न्यूज में रहता है। तो स्टैट्यूटरी बॉडी होगी, यानी कि कानून के तहत बनी बॉडी है, है ना, ठीक है। Next statement, National Tiger Conservation Authority किस एक्ट के तहत बनी है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत बनी है। क्योंकि आप टाइगर का कंजर्वेशन कर रहे हो, तो कंजर्वेशन कर रहे हो यानी कि वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट कर रहे हो, है ना, तो उस एक्ट के तहत बना है। और नेक्स्ट अगर देखा जाए, National Ganga River Basin Authority, वो प्राइम मिनिस्टर के द्वारा चेयर की जाती है और ये 2009 में बनी थी। बाद में क्या हुआ, नेशनल गंगा काउंसिल बनी 2016 के अंदर में, और इसके बाद में क्या हुआ, National River Ganga Basin Authority क्या होती है, डिसॉल्व हो गई थी, है ना।
तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि आप एक्ट समझ रहे हो ना किस एक्ट के तहत में स्टैब्लिश हुई है। एक चीज और याद रखिएगा, कोई चीज अगर संविधान के किसी आर्टिकल के द्वारा एस्टेब्लिश हो रही है तो उसको हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बोलते हैं, और कोई बॉडी अगर किसी एक्ट के द्वारा एस्टेब्लिश हो रही है उसको हम स्टैट्यूटरी बॉडी बोलते हैं। और कोई बॉडी ना ही एक्ट के द्वारा एस्टेब्लिश हो ना ही वो किसी कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा एस्टेब्लिश हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, एग्जीक्यूटिव बॉडी बोलते हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल कौन सी आपकी नीति आयोग इस समय पर, पहले प्लानिंग कमीशन हुआ करता था, अब नीति आयोग है, ठीक है। नेक्स्ट है with reference to eco sensitive zone. आपने देखा होगा कोस्टल एरिया के अंदर में या कहीं पर भी हम क्या करते हैं, इको सेंसिटिव जोन घोषित कर देते हैं, जहां पर हम कहते हैं कि यहां पर कंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए वरना यहां की इकोलॉजी को क्या होगा, नुकसान होगा। तो इस ये किसके तहत में घोषित किए जाते हैं, क्या वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन, अभी मैंने आपको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन वाला समझाया, तो आप इको सेंसिटिव जोन यानी कि इकोलॉजी की बात करो, यानी कि एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत में, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट क्या है, गलत है। सेकंड स्टेटमेंट क्या है, purpose of declaration of eco sensitive zone का मतलब क्या है, to prohibit all kind of human activity, किसी भी प्रकार की ह्यूमन एक्टिविटी नहीं हो सकती है। ये बहुत ही एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, बहुत एक्सट्रीम स्टेटमेंट है। लिमिट करेगा, कुछ एक्टिविटीज को रोकेगा, लेकिन सारी ह्यूमन एक्टिविटीज को नहीं रोकेगा, तो ये भी क्या है, गलत है। तो डी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। तो याद रखिएगा इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर किसके अंदर में किए जाते हैं, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत में किए जाते हैं। इसके अंदर मान के चले किसी एरिया को आपने घोषित कर दिया, ठीक है, कि ये भाई ये लैंड है, दस किलोमीटर की लैंड है, जो क्या मैं नेशनल पार्क के आसपास का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का, तो यानी कि इको फ्रजाइल एरिया, यहां पर आप ये इको सेंसिटिव एरिया, यहां पर अपनी मन मर्जी से आप जो चाहे कंस्ट्रक्शन या जो चाहे एक्टिविटी नहीं कर सकते। तो इको सेंसिटिव जोन के अंदर में सम काइंड ऑफ एक्टिविटीज को क्या किया जाता है, प्रोहिबिट किया जाता है, सारी एक्टिविटीज को प्रोहिबिट नहीं किया जाता है, ठीक है, क्लियर है। जैसे आप देखेंगे ऑर्गेनिक फार्मिंग, होटल्स, रिजॉर्ट, ये सब तो बनते हैं ना, नहीं। नेक्स्ट अगर देखा जाए with reference to global environment facility, ये क्या है, ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी ये क्या है, तो याद रखिएगा ये एक फाइनेंशियल मैकेनिज्म है, किस चीज के लिए, convention on biological diversity and United Nation framework on climate change से रिलेटेड है, ठीक है, फाइनेंशियल मैकेनिज्म है बस, ठीक है, याद रखिएगा। तो ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी जहां पर 183 कंट्रीज पार्टनरशिप में आती हैं, इंस्टीट्यूशंस पार्टनरशिप में आते हैं, सोसाइटी की ऑर्गेनाइजेशन पार्टनरशिप में आती हैं, जहां पर वो क्या करेंगे, एनवायरमेंटल इश्यूज को एड्रेस करेंगे। और ये फाइनेंशियल मैकेनिज्म के रूप में सर्व करता है किसके लिए, convention on biological diversity and United Nation framework और कन्वेंशन क्लाइमेट चेंज, यूएनएफसीसी जब पढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर देखें मिनिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है। आप सब लोग बोलेंगे कि यार ये तो बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन है। तो ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम।
ये कौन से मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया जाएगा? क्या मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा है? डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम क्या ये ministry of environment and forest के द्वारा है? नेशनल वाटरशेड डेवलपमेंट क्या मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट? तो याद रखिएगा drought prone area programme, desert development programme, ये दोनों कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा है? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा है। और नेशनल वाटरशेड डेवलपमेंट प्रोग्राम ये किसके द्वारा? मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा है। ठीक है, तीनों के तीनों गलत हो गए ना, तो कोई भी इसमें से सही सही करेक्टली क्या है, मैच्ड नहीं है। ठीक है, तो ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंडर में आता है और ये आपका डेवलपमेंट प्रोग्राम में से सेंट्रल गवर्नमेंट 1973 1974 में इसको किया था, जहां पर वो ड्रॉट वाले जो एरिया है जहां पे सूखा बहुत ज्यादा होता है तो वहां पर कैसे काम किया जाए। ऐसे डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल के अंदर में आता है और नेशनल वाटरशेड डेवलपमेंट प्रोग्राम ये किसके अंदर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर में आता है। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन है मतलब, लेकिन डिफिकल्ट क्वेश्चन था, वैसे आप कह सकते हो फैक्चुअल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्या कह रहा है, अर्थ आवर यूएनईपी और यूनेस्को के द्वारा किया जाता है। दूसरा क्या है, ये एक मूवमेंट है जिसके अंदर में पार्टिसिपेंट को कहा जाता है कि भाई साहब आप अपने घरों की लाइट को बंद कर दीजिए एक घंटे के लिए, एक दिन मतलब घोषणा की जाती है उस दिन। ये मूवमेंट है जिससे अवेयरनेस को रेज किया जा रहा है क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड और जिससे ये कहा जा रहा है कि प्लेनेट को कैसे बचाया जाए। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ <laughs> ठीक है, यूएनईपी नहीं, यूनेस्को नहीं, प्लीज याद रखिएगा फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है ये, तो आप देखते ही गलत कर दोगे। सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो टू एंड थ्री सी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर है। क्या है, टू एंड थ्री इसका क्या है my dear friends, correct answer होगा। तो याद रखिएगा, तो अर्थ आवर किसके द्वारा इनिशिएटिव शुरू किया गया, ये वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा शुरू किया गया जिसको हम डब्ल्यू डब्ल्यू एफ बोलते हैं। और सेकेंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, अर्थ आवर के अंदर में क्या किया जाता है, अब ये कहते हैं कि भाई साल के अंदर में एक दिन आप क्या करेंगे, एक घंटा लाइट बंद करके रखेंगे। ठीक है, और थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि आप प्लेनेट को कैसे बचाएं, क्यों? क्योंकि जब इलेक्ट्रिसिटी का आप कंजम्पशन कर रहे हैं उसके कारण में क्या होता है, एमिशन हो रहा है। क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी आप अगर थर्मल प्रोजेक्ट्स के थ्रू लेकर आ रहे हैं तो एमिशन हो रहा है, तो एनवायरमेंट को बचाने के लिए ये किया जाता है। नेक्स्ट क्या है, ये कह रहा है कि साइंटिफिक व्यू के अंदर में अगर देखा जाए तो ग्लोबल लेवल टेम्परेचर दो डिग्री से ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, लेकिन अगर मान लीजिए टेम्परेचर तीन डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा बढ़ जाए तो इसके पॉसिबल इंपैक्ट क्या होंगे वर्ल्ड के ऊपर में। हम कह रहे हैं दो डिग्री से ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, फिर आप सभी को पता है 2015 में तो हमने क्या कहा कि भाई साहब डेढ़ डिग्री से भी ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। इन्होंने एक अजम्पशन दिया कि मान लीजिए तीन डिग्री से भी ज्यादा बढ़ जाए तीन डिग्री से भी ज्यादा बढ़ जाए तो क्या होगा? तो जो टेरेस्ट्रियल बायोस्फीयर है, जो लैंड है, वो क्या बनेगा? नेट कार्बन सोर्स बन जाएगा, यानी कि यहां से कार्बन का एमिशन बहुत हो रहा होगा, तभी तो थ्री डिग्री सेल्सियस पहुंचेगा ना। आप ये समझिए कि हम कह रहे हैं कि भाई कार्बन के एमिशन को कम करना है तभी तो ग्लोबल वार्मिंग कम होगी, लेकिन वो तीन डिग्री सेल्सियस बन चुका है तो यानी कि नेट कार्बन सोर्स बन चुका होगा वो। पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट क्या है? कोरल, जो अभी हमने पढ़ा, जब ग्लोबल वार्मिंग होगी, वाटर का टेम्परेचर बहुत ज्यादा इंक्रीज होगा तो कोरल ब्लीचिंग भी होगी, कोरल की मोर्टेलिटी भी होगी, बिल्कुल सही बात है। लेकिन ये तीन दो स्टेटमेंट देखिए, तीन और चार, कितनी एक्सट्रीम स्टेटमेंट है। ये कह रहा है कि ग्लोबल वेटलैंड परमानेंटली डिस्पेयर हो जाएंगे, कल्टीवेशन ऑफ सीरियल्स हो ही नहीं पाएगा पूरे विश्व के अंदर में कहीं पर भी। कितनी एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, और दोनों एक्सट्रीम स्टेटमेंट होने के कारण में क्या हो जाती है, गलत हो जाती है। तो थर्ड गलत एंड फोर्थ गलत, तो वन एंड टू बिल्कुल सही है। क्या है? वन एंड टू बिल्कुल सही है, क्योंकि टू तो हमें बिल्कुल समझ आ रहा है, wide spread coral mortality will occur, बिल्कुल सही बात है। तो वन एंड टू क्या है, और वन तो दोनों में है, तो बी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। ठीक है, एक ग्लोबल टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तीन डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा पहुंच जाएगा, तो ये क्या हो रहेगा, अनदर थिंग क्या होगी, आपका मोर्टेलिटी होगी, और क्या होगा, आपका कार्बन सोर्स बन जाएगा। थ्री एंड फोर बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि बहुत ही एक्सट्रीम स्टेटमेंट है। हो सकता है ना भी हो, लेकिन आप ये कहो कि बिल्कुल ही नहीं होगा, कहीं पर भी नहीं होगा, तो जीवन अपना कहीं ना कहीं स्कोप तो देख ही लगता है, एक्सेप्शन हर जगह होती है, है ना। तो ये क्या है, बिल्कुल एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, इसलिए क्या है, ये गलत है। नेक्स्ट अगर देखा जाए, which of the following add carbon dioxide to the carbon cycle on the planet. इसमें से कौन सी एक्सरसाइज ऐसी है जो कार्बन को क्या करती है, छोड़ती है, रिलीज करती है प्लैनेट अर्थ साइकिल के अंदर में। अब जब ये ऑप्शन आप पढ़ते हो, देखिए वोल्केनिक एक्शन, जब वोल्केनो बर्स्ट होता है तो उसमें से कार्बन निकलता है, बिल्कुल सही बात है। हम जब सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं तो क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं, बिल्कुल सही बात है। डिके ऑफ ऑर्गेनिक मैटर, उसमें भी कार्बन रिलीज होता है। लेकिन क्या फोटोसिंथेसिस के अंदर में कार्बन रिलीज होता है या एब्जॉर्ब होता है? कार्बन तो एब्जॉर्ब होता है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई, गलत हो गई। देखिए कितना बढ़िया लॉजिक तरीके से घुमाया है, कॉन्सेप्ट लगाओगे, नॉर्मल दिमाग अगर अपना लगा लोगे तो सही है। थर्ड गलत, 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 तो अब या तो ये सही होगा या तो ये सही होगा। अब आपको पता है रेस्पिरेशन बिल्कुल सही, वोल्केनिक एक्टिविटी बिल्कुल सही, ये बिल्कुल सही, तो वो क्या है, one two and four. C इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। तो सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोटोसिंथेसिस के अंदर में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड तो क्या होती है, रिमूव होती है ना। Excess CO2 in the air is removed by green plants, ना कि रिलीज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर देखा जाए <coughs> ब्रोमिनेटेड फ्लेम रिटार्डेंट्स जो आपके आजकल मैट्रेसेस के अंदर में यूज होते हुए आप देखे होंगे, तो उसके अंदर में जो ब्रोमिनेटेड फ्लेम रिटार्डेंट्स हैं इनका नुकसान क्या है? तो सबसे पहली बात तो ये जल्दी से खत्म नहीं होते, डिग्रेड नहीं होते एनवायरनमेंट के अंदर में, और प्लस में धीरे धीरे कई बार क्या होता है कि ये आपके शरीर के अंदर में एक्यूमुलेशन हो सकता है धीरे धीरे, जिसके कारण में बड़ी अलग अलग प्रकार की बीमारियां भी पैदा हो सकती हैं। तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, हाईली रेजिस्टेंट है डिग्रेडेशन के लिए और एक्यूमुलेट हो सकते हैं ह्यूमन और एनिमल के अंदर। सी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। सी क्या है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए कि अदर देन पोचिंग, शिकार के अलावा और क्या क्या पॉसिबल रीजन हो सकते हैं किसकी पॉपुलेशन के डिक्लाइन के अंदर में, रिवर डॉल्फिन, जो गंगा नदी में जो रिवर डॉल्फिन है उनके डिक्लाइन के अंदर में और क्या क्या पॉसिबल रीजन हो सकते हैं। Construction of dam and barrages, बिल्कुल सही बात है, डैम बनना एक पॉसिबल रीजन, क्या कह रहा है वो, पॉसिबल रीजन क्या क्या हो सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। दूसरा अगर देखा जाए फिशिंग नेट के अंदर में ट्रैप हो जाना, बिल्कुल सही बात है। आप बहुत सारे फर्टिलाइजर्स का यूज कर रहे हैं क्रॉप फील्ड के अंदर में, बिल्कुल सही बात है। लेकिन ये कहां से आपको नजर आ रहा है, क्रोकोडाइल्स का रिवर में इंक्रीज होना। पहली बात तो आपको इसका एरिया पता होना चाहिए कि क्रोकोडाइल आपको कहां कहां मिलेंगे, प्लस में एक रिलेशन क्या एस्टेब्लिश होता है डॉल्फिन का और क्रोकोडाइल का, ठीक है। तो ये सिर्फ एक्सट्रीम स्टेटमेंट या फिर कह लीजिए घुमाने के लिए स्टेटमेंट आपको यहां पर दे दी गई है। बाकी आप ये चीज समझिए कि आप इससे बिल्कुल राजी करते हैं कि हाँ डैम और बैराजेस बनेंगे तो रिवर गंगा के डॉल्फिन की जो फ्लो है उसके ऊपर में इंपैक्ट पड़ता है। ट्रैप हो सकते हैं फिश के अंदर में, नेट के अंदर में एक्सीडेंटली होता भी है, आपने बहुत सारी फोटोज देखी होंगी, इमेजेस देखी होंगी। और फर्टिलाइजर और एग्रीकल्चर केमिकल का तो क्या है, बहुत ज्यादा पड़ता ही है। तो वन टू एंड फोर तो पक्का होगा, तो यानी कि वन टू एंड फोर कहां कहां पर है, या तो आप देखेंगे इसमें ही तो ऑप्शन है, या फिर आपका कहां पर है, ये देखा जाए one three and four, one three and four इन दोनों में से ही कहीं पर है, ठीक है। तो सेकेंड स्टेटमेंट गलत है माय डियर फ्रेंड्स, का कोई रिलेशन आपको पता है कि अगर ऐसे ही होता, मैं फिर कह रहा हूं, एक तो आपको इसको हैबिटेट देखना पड़ेगा, वहीं से आप इसका आंसर लगा दोगे। अगर वो भी नहीं आता तो आपको रिलेशन समझना पड़ेगा, दोनों तरीके से आप क्या करोगे, इसका आंसर लगा दोगे। तो फिफ्टी परसेंट भी अगर चले जाए तो यहीं पर ही पहुंच गए ना आप, अगर मान के चले और कुछ भी नहीं पता तो ये इनमें से आप कोई भी आंसर लगाओगे तो आपका चांसेस है क्या फिफ्टी परसेंट आंसर सही होने के। लेकिन क्या हो जाएगा, वन थ्री एंड फोर इसका करेक्ट आंसर है, सी इसका करेक्ट आंसर है, सी क्या है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट अगर देखा जाए, which of the following are some important pollutants released by the steel industry in India. कौन कौन से पॉल्यूटेंट्स स्टील इंडस्ट्री के द्वारा रिलीज किए जाते हैं इंडिया के अंदर में? ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर बिल्कुल किया जाता है, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन बिल्कुल किया जाता है, कार्बन ऑक्साइड बिल्कुल किया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड बिल्कुल, चारों के चारों हैं पॉल्यूटेंट्स जो स्टील इंडस्ट्री से आते हैं। इसीलिए आपको ध्यान होगा जब हम एमिशन कम करने की बात करते हैं, ग्रीन हाउस एमिशंस को कम करने की बात करते हैं, तो हम हमेशा कहते हैं कि स्टील इंडस्ट्री हो गई या सीमेंट इंडस्ट्री हो गई इसके ऊपर में, या इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन इंडस्ट्री होगी इसके ऊपर में हमें काम करने की जरूरत है। तो डी इसका क्या है, करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in India the problem of soil erosion is associated with which of the following. मिट्टी जो कट कट कर जा रही होती है उस किससे रिलेटेड है? टेरेस के ऊपर में कल्टीवेशन अगर आप करते हैं या टेरेस कल्टीवेशन उसके मेड़ बनाकर करते हैं तो उससे सॉइल इरोजन होगा या बचेगा? है? डिफॉरेस्टेशन बिल्कुल सही बात है, पेड़ कट जाएंगे तो मिट्टी को होल्ड कौन करेगा, मिट्टी को होल्ड कौन करेगा, तो सही बात है, सेकंड तो बिल्कुल सही बात है। ट्रॉपिकल क्लाइमेट, ट्रॉपिकल क्लाइमेट का कोई लेना देना नहीं है सॉइल इरोजन से रिलेटेड। ठीक है, तो याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, टू ओनली इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो the destruction of soil cover is described as soil erosion. Wind और वाटर बहुत इंपॉर्टेंट पावरफुल एजेंट्स हैं जो इसके अंदर रोल प्ले करते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, terrace cultivation reduces soil erosion, ना कि वो उसका, बल्कि कंजर्वेशन के लिए होता है, सॉइल को कंजर्वेशन करने के लिए। आपको सोचिए ना, उसको आप ऐसे मेड़ टाइप में बना लेते हैं तो कंजर्व करेगा या वो क्या करेगा, उसको खत्म करेगा। ठीक है, और लॉस ऑफ, ये बिल्कुल सही है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट का डायरेक्ट कोई रिलेशनशिप नहीं है सॉइल इरोजन से रिलेटेड। ठीक है, नेक्स्ट अगर देखा जाए, बैट्स, बियर्स, रॉडेंट्स, इनमें से कौन हाइबरनेशन में जा सकते हैं? हाइबरनेशन क्या होता है कि ये अपने सांस लेने की जो प्रक्रिया उसको बिल्कुल स्लो कर लेते हैं जब बहुत एक्सट्रीम ठंड होती है तब, जिससे प्रोसेस को थोड़ा सा और क्या कर लेते हैं, लॉन्ग कर लेते हैं। ठीक है, तो कौन कौन से एनिमल्स इसमें से क्या कर सकते हैं, हाइबरनेशन में जा सकते हैं। ठीक है, तो तीनों के तीनों कर सकते हैं, बैट्स भी कर सकते हैं, बियर्स भी कर सकते हैं, रॉडेंट्स भी कर सकते हैं। हाइबरनेशन क्या है, एक ऐसी स्टेट ऑफ इनएक्टिविटी है, मेटाबॉलिकल प्रेशर मतलब क्या नाम है, प्रोसेस है, जहां पर क्या करते हैं, बॉडी टेम्परेचर को लोअर कर दिया जाता है, ब्रीदिंग और हार्ट रेट को स्लो डाउन कर दिया जाता है, जिसे प्रोटेक्ट करते हैं एनिमल को, कहां से, कोल्ड से, रिड्यूस कर देता है नीड ऑफ फूड। ठीक है, तो ये चीज याद रखिएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, which of the following is the correct sequence of food chain. कौन सा इसमें से करेक्ट सीक्वेंस है फूड चेन का? ये डायरेक्ट क्या होते हैं, फैक्चुअल क्वेश्चन है वैसे तो, मैं खुद होता तो ये मेरे को खुद परेशानी होती इसको सॉल्व करने के अंदर में। इसका बस सीधा सीधा याद रखिएगा, ए इसका करेक्ट आंसर है। कौन सा, अब जैसे इसके अंदर में आपको क्या पता होना चाहिए कि भाई कौन सा इसके अंदर में ऑटोट्रॉफ्स होता है। ऑटोट्रॉफ्स यानी कि जो प्राइमरी क्या करता है, प्रोडक्शन करता है, यानी कि फोटोसिंथेसिस के थ्रू क्या करता है, प्रोडक्शन करता है। तो डायोटॉम्स ऑटोट्रॉफ्स है जो अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं। फिर उसके बाद में हर्बीवोर्स जो क्या करते हैं, उनको फीड करते हैं। फिर हर्बीवोर्स को कौन फीड करता है, देखिए सूर्य से रोशनी आ रही है, उन्होंने अपना फूड बनाया, फिर फूड उसको क्या है, किसी ने कंज्यूम किया, यानी कि हर्बीवोर ने कंफ्यूज क्या किया होगा, कंज्यूम किया होगा जो प्लांट्स को खाते हैं। फिर इनको कौन खाता है, जो कार्निवोर होते हैं। क्या होते हैं, जो कार्निवोर होते हैं, जो क्या है, मांस खाते हैं, आप सभी जानते हैं, जिसने जानवर को खा लिया। तो ये फूड चेन चल रही है ना, ठीक है। तो ये एनवायरनमेंट के क्वेश्चन है। अब इसके बाद हम जियोग्राफी के question and science and tech के क्वेश्चंस अब करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अब अपने अगले क्वेश्चंस की तरफ में। तो चलिए अब हम आगे के क्वेश्चंस को देखते हैं। अब हमारे क्वेश्चंस जो रह गए हैं वो जियोग्राफी के रह गए हैं और साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस रह गए हैं। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो सबसे पहला अगर क्वेश्चन देखें, which of the following phenomena might have, word सुनिए देखिए क्या कह रहे हैं कि might have influence the evolution of organisms. इनमें से कौन से फिनोमिना ने हो सकता है, अब सकता की तो कोई लिमिटेशन नहीं है, यानी कि पॉसिबिलिटी की कोई लिमिटेशन नहीं है, पॉसिबल तो किसी भी वे में कोई भी इंपैक्ट हो सकता है। तो जैसे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, जिसने के कारण में आज प्रेजेंट टाइम पे जो हम आजकल कॉन्टिनेंट की शेप्स देखते हैं, जो अरेंजमेंट देखते हैं, वो ड्रिफ्ट थ्योरी कहीं ना कहीं एवोल्यूशन के अंदर में इंपैक्ट जरूर किया होगा। कहां रह रहे थे, किस तरीके से रह रहे थे, फिर उसके बाद में धीरे धीरे लाइफ का इवोल्यूशन हुआ, धीरे धीरे जैसे आप देखेंगे कई चीजें ऐसी हैं जो दूसरी जगह पे पाई जाती हैं, लेकिन कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के कारण में वो आपको दूसरी जगह पर भी मिलेंगी, तो माइट बी पॉसिबल है ना। और ग्लेशियल साइकिल्स, अब ग्लेशियल साइकिल ने भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बिल्कुल क्या किया होगा, इवोल्यूशन के ऊपर में इंपैक्ट किया होगा। तो ये जो माइट have यानी कि जो पॉसिबिलिटी शो कर दी, इसके कारण में क्या है, दोनों स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो सी यानी कि बोथ वन एंड टू इसका करेक्ट आंसर होगा। तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी क्या कहती है, movement of earth's continents relative to each other, बिल्कुल सही बात है। और ये क्या है, अल्फ्रेड वेगनर द्वारा थ्योरी 1912 में रखी गई, जिसके अंदर में उन्होंने कहा कि ऑल कॉन्टिनेंट्स पहले एक सिंगल उसमें थे, ठीक है, उसके बाद में धीरे धीरे क्या हुआ, ये स्प्रेड करना शुरू किए हुए, टूटकर इधर उधर जाना शुरू किए। तो ऑब्वियस सी बात है, इसने क्या होगा, लाइफ का जो इवोल्यूशन है उसके अंदर में जरूर क्या किया होगा, कंट्रीब्यूट किया होगा। बहुत सिंपल और बेसिक क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए, seasonal reversal of the winds is the typical characteristic of monsoon.
बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है एनसीईआरटी का कि अगर रिवर्सल ऑफ द विंड्स देखा जाए तो कौन से इक्वेटोरियल क्लाइमेट में देखा जाता है, मॉनसून क्लाइमेट में देखा जाता है, मेडिटेरेनियन क्लाइमेट में देखा। अब ये देखिए, ये वाला बहुत इस समय पर न्यूज में है बाढ़ के कारण में, इससे रिलेटेड कई बार क्वेश्चन है। तो मॉनसून क्लाइमेट के अंदर में ये चीज देखी जाती है कि जहां पर क्या होता है, आपका सीजनल रिवर्सल होता है विंड्स का, है ना, ठीक है। तो ये तो आपने कई बार पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा, देखा भी होगा। नेक्स्ट अगर देखा जाए, ये क्वेश्चन नंबर थ्री, अब ये प्लेसेस से रिलेटेड है, उस समय ये प्लेसेस न्यूज में रहे होंगे। तो पहला क्या है कि दम्पा टाइगर रिजर्व कहां पर है, मिजोरम में है। गुमती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है, सिक्किम में है। और सारामती पीक कहां पर है, नागालैंड में है। तो अगर आपने पढ़ा है, समझा है, उस साल अगर न्यूज में था तो यानी कि जरूर किसी ना किसी कारण से रहा होगा। तो दम्पा टाइगर रिजर्व जी हाँ मिजोरम में है। सारामती पीक जी हाँ नागालैंड में है। ये गुमती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये सिक्किम के अंदर में नहीं है, ये गलत है। तो वन एंड थ्री का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि गुमती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको कहां देखने को मिलेगा, त्रिपुरा में। तो जैसे जो न्यूज के अंदर में वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती हैं वो कौन सी रेंजेस पर है, वो कौन से स्टेट में है। और तीसरा एक और पॉइंट मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, देखिए कौन कौन से जानवर वेजिटेशन है वो तो आप पढ़ेंगे ही, लेकिन तीसरा क्या, कौन से एनिमल वहां पर पाए जाते हैं, और चौथा कौन सी रिवर वहां से गुजरती है। इस तरीके के क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते रहे। तो दम्पा टाइगर रिजर्व कहां पर है, आपका मिजोरम में है। गुमती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है, आपके त्रिपुरा के अंदर में है। और उसके बाद में सारामती पीक कहां पर है, आपके नागालैंड के अंदर में है, ठीक है। और याद रखिएगा नेचुरल बाउंड्री का भी काम करता है सारामती पीक आपके भारत और म्यांमार के बीच में। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन को देखें, which of the following pairs of islands is separated from each other by ten degree channel. Easiest question कौन सा है, अंडमान एंड निकोबार जो आइलैंड्स हैं उनको जो सेपरेट करता है वो कौन सा है, टेन डिग्री चैनल है, टेन डिग्री चैनल है। चलिए एक होमवर्क भी दे देता हूं, नाइन डिग्री चैनल किन किन को सेपरेट करता है, ये आपका होमवर्क है। टेन डिग्री चैनल तो मैंने आपको बता दिया किसको सेपरेट कर रहा है, अंडमान एंड निकोबार को सेपरेट कर रहा है। नाइन डिग्री चैनल किसको सेपरेट करता है, ये क्वेश्चन आ सकता है। तो ए इसका क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए, हिल्स हैं और रीजन।
तो कोरोमंडल हिल्स आपके कोरोमंडल कोस्ट पर, अभी हमने जब पढ़ रहे थे तो हमने कोरोमंडल कोस्ट का जिक्र कहीं किया था, है ना, याद करिए। ऐसी कैमूर हिल्स कोंकण कोस्ट पर आपको मिलेंगी, महादियो हिल्स आपको सेंट्रल इंडिया में मिलेंगी, मिकिर हिल्स आपको नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिलेंगी। और ये मैंने कई बार आपको कहा है, जो हिल्स होती हैं खासतौर पे जो एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, इनको जरूर क्या करो, मैप करो। आप में से बहुत से बच्चे सिर्फ और सिर्फ रिवर सिस्टम की मैपिंग करते हैं। River system, important hills, important जो पासेस हैं, तीन चीजें, प्लस में जो इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज हैं जो डायरेक्टली एनसीईआरटी में मेंशन्ड हैं, कौन कौन से रीजन में मिलते हैं। पांचवा सॉइल, कहां कहां पर कौन कौन सी चीजें मिलती हैं। छठा कौन कौन से क्रॉप्स किन किन पर्टिकुलर एरिया में मिलते हैं। जियोग्राफी का मतलब ये, देखिए एक तो आप जो नेचुरली जो कॉन्सेप्चुअल चीजें वो तो करेंगे, साथ में ये चीजें भी आपको प्रिपेयर करनी चाहिए। जियोग्राफी में आपके क्वेश्चंस यहां से आते ही आते हैं। तो महादियो हिल्स सेंट्रल इंडिया में मिलेंगी, मिकिर हिल्स बिल्कुल सही बात है नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिलेंगी, कैमूर हिल नहीं, ये भी आपको क्या नाम है नॉर्थ ईस्ट में, और कोरोमंडल हिल कोरोमंडल कोस्ट के अंदर बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो ये दोनों नहीं है, ये दोनों हैं, तो थ्री और फोर इसका करेक्ट आंसर है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर है। तो अगर देखा जाए कोरोमंडल हिल्स आपके कोरोमंडल कोस्ट पर नहीं है, ये सदर्न हिल्स है भारत की, ठीक है, जो किसका हिस्सा है, वेस्टर्न घाट का हिस्सा है जो केरल के अंदर में। कैमूर हिल्स कोंकण के अंदर में नहीं, ये भी eastern part of Vindhya range के, मध्य प्रदेश और बिहार वाले के अंदर में। और पेयर थ्री और फोर को अगर देखा जाए, महादेव हिल्स आपको सेंट्रल इंडिया पे देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश के अंदर में, और मिकिर आपको आसाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कैमूर याद रखिएगा कहां पर है, आपके मध्य प्रदेश एंड बिहार के अंदर में आपको देखने को मिलेगा। मैं वही कहना चाहता, ईस्टर्न वाले पोर्शन के अंदर में देखने को मिलेगा, यानी कि विंध्यास के ईस्टर्न पोर्शन में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को अगर देखा जाए, हरिके वेटलैंड, ये तो नाम पढ़ते ही याद आता है कि हाँ सतलुज और ब्यास, बिल्कुल सही बात है, है ना। केवलादेव घाना नेशनल पार्क, यानी कि ये राजस्थान की बात कर रहा है। अब राजस्थान में बनास और चंबल, क्या उनके कॉन्फ्लुएंस में देखने को मिलता है ये? कोलेरू लेक, क्या ये मूसी और कृष्णा के कॉन्फ्लुएंस पे देखने को मिलता है या फिर उनके बिटवीन देखने को मिलता है? तो मैं आपको एक चीज बताऊं, ये तो UPSC का ऐसा लग रहा था पिछले दस साल के अंदर में तीन क्वेश्चन यहां से पूछा हुआ कोलेरू लेक को लेकर। तो ये कृष्णा नदी और गोदावरी रिवर उनके बीच, तो ये गलत है, थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। थर्ड गलत होते ही वन ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वन ओनली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये जो है कोयलादियो केवलादेव नेशनल पार्क जो है आपका, ये आपको बाण गंगा, आप सभी ने ये वर्ड जरूर सुना होगा जब आप कभी जम्मू कश्मीर की तरफ में गए होगे, या फिर आपने कभी भी मतलब कभी आपने थोड़ा सा भी पढ़ा होगा तो एक गंभीर नदी का और एक बाण गंगा रिवर, इनका जरूर जिक्र सुना होगा। तो उनके क्या है कॉन्फ्लुएंस पे ये आप केवलादेव नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है, ठीक है, ठीक है, जिसको केवलादेव घना नेशनल पार्क या फिर क्या नाम है, ये पहले इसको क्या बोलते थे, भरतपुर वर्ल्ड सेंचुरी के नाम से ही जाना जाता है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर में आता है। और कोलेरू लेक आपका क्या है, कृष्णा और गोदावरी डेल्टा पर आपको बीच में देखने को मिलता है। और ये क्या है, लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, ये भी चीज नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो रामसर कन्वेंशन क्या है, एक ऐसा wetland area of marsh, fen, peatland और वाटर, वेदर नेचुरल और आर्टिफिशियल, परमानेंट और टेम्परेरी, स्टैटिक है, फ्लोइंग है, फ्रेश है, ब्रैकिश है, सॉल्ट है, ये सारी डेफिनेशन है। जैसे आपको पता है एक और चीज कंफ्यूज कर सकते हैं कि भाई साहब वहां पर सिर्फ और सिर्फ सॉल्ट वाटर और ब्रैकिश वाटर की ही अगर कोई बॉडी होगी तो ही उसको हम रामसर कन्वेंशन के अंदर में रखेंगे, या फिर उसको तभी हम वेटलैंड मानेंगे। फ्रेश वाटर जहां पर है उसको हम वेटलैंड नहीं मानेंगे, या फिर बहते हुए पानी वाली जगह को हम वेटलैंड नहीं मानेंगे। With water that is static, flowing, fresh, brackish और सॉल्ट, ठीक है। और वहां पर डेप्थ, ये प्लीज याद रखिएगा, डेप्थ कितने से ज्यादा नहीं बढ़नी चाहिए, सिक्स मीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तब हम उस एरिया को क्या कहते हैं, वेटलैंड घोषित करते हैं। तो हरिके वेटलैंड आपको कहां पर देखने को मिलेगा, ब्यास और सतलुज देखने को मिलेगा। और ये लार्जेस्ट मैन मेड वेटलैंड है नॉर्दर्न इंडिया के अंदर में, ठीक है। सेकेंड और थर्ड मैंने आपको बता ही दिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, किसके रिगार्डिंग, रिवर्स के रिगार्डिंग। कौन कौन सी रिवर अरुणाचल प्रदेश से होकर गुजरती है? तो बराक रिवर, लोहित रिवर, सुबनसिरी। तो बराक अभी आप सभी मणिपुर को बार बार पढ़ रहे हो, तो ये मणिपुर से क्या है, वहां से इसका शुरुआत होती है। तो ये क्या है, अरुणाचल प्रदेश से बहते हुए नहीं जाती है, ये चीज याद रखिएगा, फर्स्ट स्टेटमेंट सही नहीं है। लोहित और सुबनसिरी ये अरुणाचल प्रदेश से जाती है। मैंने आपको बताया ना कि रिवर सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो क्या हो जाएगा इसका टू एंड थ्री, यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर है। क्या है, बी इसका करेक्ट आंसर है। लोहित रिवर अरुणाचल प्रदेश के अंदर में आपको देखने को मिलता है, और ये ट्रिब्यूटरी है किसकी, ब्रह्मपुत्र नदी की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। और अगर आप देखें सुबनसिरी, वो भी क्या है, लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है किसकी, ब्रह्मपुत्र नदी की। लेकिन जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कौन सी, बराक नदी, वो कहां से, मणिपुर से, नागालैंड से, मिजोरम से, आसाम से, लेकिन अरुणाचल प्रदेश से नहीं, ठीक है। तो याद रखिएगा बस।
नेक्स्ट अगर देखा जाए, ये तो बहुत फैक्चुअल है और ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल ही है, जिसने सही में ध्यान दिया होगा, पढ़ा होगा इस टॉपिक को, वही कर पाएगा, वरना तो ये सही में मुश्किल टॉपिक है कि भाई साहब नेशनल हाईवे कौन सा किसके साथ में है। तो ये नन है, इसका करेक्ट आंसर कि कोई भी करेक्टली मैच्ड नहीं है। तो क्या है, नेशनल हाईवे फोर क्या है, थाने टू चेन्नई है, national highway six Dhule to Kolhapur है, और नेशनल हाईवे फिफ्टीन आपका पठानकोट से कांडला है। बस मतलब इसका कोई एक्सप्लेनेशन मुझे नहीं लगता है, आ जाए तो कर देना, नहीं आए तो ऐसे क्वेश्चंस को छोड़ा भी जा सकता है। कुछ क्वेश्चंस UPSC इसलिए देता है कि उसको आप क्या करें, छोड़ दें, क्या करें, छोड़ दें। अब किन्नौर, अभी देखिए मैंने पिछले क्वेश्चन में जब वो मैं बात कर रहा था आपको, वहां पर भी हमने देखा था मेवात, कोरोमंडल। अब ये देखिए कोरोमंडल कितना ज्यादा नजर में है UPSC के कि इसी क्वेश्चन पेपर में तीन से चार जगह इसने कोरोमंडल का क्या किया है, जिक्र कर लिया है। तो कौन सा कहां पर प्रोडक्शन होता है, अभी बताया मैंने जियोग्राफी के अंदर में प्रोडक्शन को जरूर पढ़ के रखिएगा, एग्जाम में आता है। तो मेवात के अंदर में मैंगो, कोरोमंडल के अंदर में सोयाबीन, ठीक है, और किन्नौर में नट्स। तो क्या मेवात मैंगो के लिए फेमस है? अगर इसको हम कहें नहीं, तो दो दो ऑप्शन बिल्कुल गलत, यानी कि ये भी गलत और ये भी गलत। अब सोयाबीन आप सभी जानते हैं, अभी कोरोमंडल कोस्ट हमने पढ़ा, क्या सोयाबीन वहां पर उगता है? सोयाबीन जब हम पढ़ते हैं तो उसमें मध्य प्रदेश का जरूर जिक्र आता है। तो वैसे इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, डी। यानी कि आप देखिए ना, इसमें पहुंच गए और इसमें पहुंच गए, आपने सेकंड ऑप्शन से एलिमिनेट किया दो ऑप्शन को, या तो तीन होगा या तो नन होगा, यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट ही बाय डिफॉल्ट हमें पता चल गई गलत है, यानी कि अब थर्ड स्टेटमेंट पे हम फंस गए। अब सोयाबीन की खेती कहां पर होती है? सोयाबीन की खेती अगर आप देखेंगे तो क्या है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान में। तो क्या हो जाएगा इसका डी करेक्ट आंसर होगा कि नन। और मैं फिर बोल रहा हूं, ये चीजें ज्योग्राफी में आपको पता होनी चाहिए, जो मैंने अभी पॉइंट्स वाइज आपको लिखवाए कि ये ये पॉइंट आप जब भी एनसीईआरटी से पढ़े या किसी बुक से पढ़े या सेल्फ स्टडी भी करें तो जरूर उनके बारे में खुद से आपको पढ़ना है। River, vegetation, soil, minerals, ranges, river, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर देखा जाए, चांगपा कम्युनिटी से रिलेटेड है, ये ट्राइब है। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ये कहां रहते हैं? उत्तराखंड में रहते हैं। और ये क्या पश्मीना गोट से जो क्या निकलते हैं, फाइन वुल, वो ये करते हैं, ठीक है। और they are kept in the category of scheduled tribes. अब यहां से एक बात समझिए, पश्मीना हमें पता है कहां से रिलेटेड है, कश्मीर से रिलेटेड है।
और ये क्या बात कर रहा है, उत्तराखंड की बात कर रहा है। यानी कि ये दोनों स्टेटमेंट तो एक साथ सही हो ही नहीं सकती हैं किसी भी कीमत पे। एक स्टेटमेंट इसमें से क्या होगी, गलत होगी ही होगी। यानी कि दोनों स्टेटमेंट जिसके अंदर में, क्योंकि कॉन्ट्राडिक्टरी, एक तो हमें पता है जम्मू एंड कश्मीर पश्मीना, और ये कहां पर कह रहा है उत्तराखंड, तो हमें ये पता चल गया वन एंड टू तो कभी भी सही होगा ही नहीं होगा, एक साथ होंगे ही नहीं होंगे। तो ये डी ऑप्शन कट गया, क्या है, डी ऑप्शन कट गया। अब इसमें हम कंफ्यूज हो गए। तो मतलब मैंने ये एलिमिनेशन मेथड बताया, वैसे 2023 के अंदर पैटर्न तो बिल्कुल चेंज हो चुका है, एलिमिनेशन मेथड बहुत कम रेयरली काम करेगा, लेकिन आप फिर भी उस तरीके से एलिमिनेट कर सकते हैं, एटलीस्ट एक ऑप्शन तो एलिमिनेट कर सकते हैं ना, कि भाई आपको लगे कि आपके क्वेश्चंस हुए ही नहीं है, जब तक आप एक्स्ट्रा 10 से 20 क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट करेंगे तब तक चांस ही नहीं बनेगा। तो वहां पर धड़ल्ले से सिर्फ आंख बंद करके ऑप्शन पे टिक मार्क करने से बेहतर यह कि आप लॉजिक से चले कि भाई ये दोनों स्टेटमेंट तो एक साथ हो ही नहीं सकती है, तो आपने उस ऑप्शन को क्या किया, एलिमिनेट कर दिया। अब ये चीज समझिए इन दोनों में, तो याद रखिएगा ये तो चीज हम पढ़ चुके हैं कि पश्मीना कहां से, वूल से, ठीक है। तो चांगपा कहां से है, बिलोंग करता है, याद रखिएगा जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हैं, और ये पश्मीना से रिलेटेड है और इनको एससी स्टेटस का दर्जा भी मिला हुआ है। तो टू एंड थ्री इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। मैंने सिर्फ आपकी पॉसिबिलिटी यानी कि सही क्वेश्चन की तरफ जाने की पॉसिबिलिटी थोड़ी सी क्या करिए, इंक्रीज करिए, तो टू एंड थ्री इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू एंड थ्री इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। देख लीजिए बी इसका करेक्ट आंसर है। कौन सी कम्युनिटी कहां से बिलोंग करती है आपके, जम्मू एंड कश्मीर से, ठीक है। और सेकेंड स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि ये क्या करते हैं, चांगपा ट्राइब ही जो है, जो नोमैडिक ट्राइब है, जो क्या करते हैं वहां से पश्मीना, ठीक है, पश्मीना गोट्स जो क्या करते हैं, फाइन वूल करते हैं। और कश्मीरी जो पश्मीना है उसको क्या है, जीआई टैग मिला था, देखिए 2013 के अंदर में, इसलिए क्वेश्चन 2014 में आ गया। देख रहे हैं कितना घुमाकर अच्छे से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए, हर साल एक महीने का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल मनाया जाता है और इस दौरान ट्राइब क्या करती है, फ्रूट बियरिंग जो ट्रीज हैं उनको प्लांट करती है, उनके छोटे छोटे सैपलिंग्स क्या है, प्लांट करते हैं। तो कौन सी कम्युनिटी या ट्राइब इसको फॉलो करती है, इसको मनाती है? क्या कह रहा है कि हर साल एक महीने का एक फेस्टिवल होता है जिसको क्या है, जिसके अंदर में जो फ्रूट बियरिंग जो क्या नाम है प्लांट्स होते हैं उनको क्या किया जाता है, लगाया जाता है, ठीक है। तो क्या नाम है, certain communities tribe plant saplings of fruit bearing trees, ठीक है। तो कौन सी ट्राइब की बात करें, गोंड और कोरकू ट्राइब की बात की जा रही है, बी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो गोंड और कोरकू जो कहां पर आपको मध्य प्रदेश के अंदर मिलेंगे, वो सेलिब्रेट किसको करते हैं, हरी जिरोती। ये एक महीने चलने वाला फेस्टिवल है और इकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट कैंपेन है, जिसके अंदर में क्या है, ट्राइबल्स प्लांट करते हैं जहां से फ्रूट, ठीक, उन ट्रीज को प्लांट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए, भारत की फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी के मामले में, जहां पर आप बात करो seed replacement rates of various crops helps in achieving the food production target of the future. अगर आप मान के चलिए सीड को रिप्लेस करने लग जाएं, अच्छी वैरायटी के सीड को रिप्लेस करें, तो क्या करेगा, वेरियस क्रॉप की जो प्रोडक्शन है उसके अंदर में हेल्प करेगा। लेकिन कुछ लिमिटेशंस हैं इसकी इंप्लीमेंटेशन के अंदर में, फूड सिक्योरिटी की इसकी इंप्लीमेंटेशन के अंदर कुछ लिमिटेशंस हैं। क्या कह रहा है, यहां पर कोई नेशनल सीड्स पॉलिसी है ही नहीं भारत के अंदर में। दूसरा क्या है, कोई पार्टिसिपेशन प्राइवेट सेक्टर का होता ही नहीं है, जिससे सप्लाई ऑफ क्वालिटी सीड को इंश्योर किया जा सके वेजिटेबल्स और उन सब चीजों से related. There is a demand supply gap regarding quality seeds in case of low value and high volume crops. Demand और सप्लाई का गैप, तो ये तो हमें कांस्टेंट नजर आता है कि हाँ डिमांड और सप्लाई के अंदर में गैप नजर आएगा, उतना अभी डेवलप नहीं कर पाए हम, मतलब ये गेस वर्क कर रहे हैं, तो ये तो बिल्कुल हमें सही होता नजर आया, यानी कि तीन जहां पर है ये कांस्टेंट नजर आ सकता है क्योंकि सप्लाई और उसका गैप है, तो ये एलिमिनेट, ये eliminate. Second option, there is no participation of private sector. ये थोड़ा सा बहुत ही एक्सट्रीम स्टेटमेंट लग रही है कि प्राइवेट कंपनी का सीड के अंदर में बिल्कुल भी इन्वॉल्वमेंट होगा ही नहीं, तो इसलिए याद रखिएगा ये भी स्टेटमेंट गलत है, ये भी गलत है। हमारी नेशनल सीड पॉलिसी सन 2002 में अगर मैं गलत नहीं हूँ तो थी, तो ये क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर थ्री ओनली, बी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो याद रखिए नेशनल सीड पॉलिसी 2002 के अंदर में there is a participation of private sector seeds company जो सप्लाई को करते हैं, और थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अब ये क्या है, रिसेंटली न्यूज के अंदर में भी है, प्लेसेस इन न्यूज, तो उस समय भी प्लेसेस इन न्यूज के अंदर में रहा होगा। चेचिन का आप बार बार जिक्र सुनते हैं, तो ये तो रशिया के अंदर में है, ये तो हमने पढ़ा है। क्या दारफूर आपका माली के अंदर में है? अभी हम जब सूडान और साउथ सूडान को पढ़ते हैं तब दारफूर रीजन या फिर दारफर रीजन, जो भी आप इंग्लिश में प्रोनाउंसिएट करना चाहो, इसका हम जिक्र पढ़ते हैं। मान के चलिए आपको ये भी नहीं पता। स्वात वैली ये तो भाई बच्चे बच्चे को पता है, हिंदू कुश रीजन पाकिस्तान, तो इराक तो नहीं है। थर्ड गलत होते ही गलत गलत गलत, वन ओनली इसका करेक्ट आंसर।
समझ में आ रहा है? देखिए मैं फिर कह रहा हूं कि मान के चलिए, वैसे तो ये पता होना चाहिए सूडान, क्योंकि 2010 के बाद से लगातार यहां पर कॉन्फ्लिक्ट है और लगातार हमारे न्यूज में बना रहता है, मल्टीपल कूप्स के कारण, सारी की सारी चीजों के कारण, ठीक है। तो चेचन हमने पढ़ा है अभी रशिया और यूक्रेन वॉर के समय पढ़ा, ठीक है। पार्ट ऑफ सूडान है, माली का हिस्सा नहीं है। और अगर देखा जाए तो ये स्वात वैली कहां पर है? पाकिस्तान में, इराक में नहीं है। तो प्लेसेस इन न्यूज करके क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए, ये बड़ा तगड़ा क्वेश्चन पूछा था भाई, बड़ा मजेदार क्वेश्चन था। अगर आप सही में क्वेश्चंस की क्वालिटी चेक करना चाहते हो तो देखिए, ऐसा नहीं है कि अभी क्वेश्चन डिफिकल्ट बनाए जा रहे हैं या इंटरेस्टिंग बनाए जा रहे हैं। उस समय का ये क्वेश्चन देखिए कि साउथ ईस्ट एशिया के अंदर में कुछ सिटीज हैं, चार सिटीज हैं, इनको हमें क्या करना है, साउथ से नॉर्थ में अरेंज करना है, यानी कि साउथ से नॉर्थ में अरेंज करना है। तो आपको बताना पड़ेगा कौन सी कंट्री सबसे ज्यादा नीचे है साउथ में, फिर उसके बाद कौन है, फिर उसके बाद कौन है, फिर उसके बाद कौन है। तो अगर आपने साउथ एशिया का यह मैप देखा होगा, अगर आपने वो रिवर डिस्प्यूट देखा होगा जो चीन के साथ में रहता है साउथ एशिया का, साउथ ईस्ट एशिया, तो आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं। जैसे अगर मैं जूम करने की कोशिश करूं तो आप ये देखिए जकार्ता कहां पर है। अब देखिए ऑप्शंस को अगर देखा जाए साउथ से, तो जकार्ता की अगर आपने लोकेशन देखी होगी, हनोई, बैंकॉक, जकार्ता, सिंगापुर, तो इतना तो आपको अंदाजा लग गया होगा कि ये जकार्ता से ऊपर है आपका हनोई भी, बैंकॉक भी और सिंगापुर भी। यानी कि सबसे साउथ में कौन सा होना चाहिए, जकार्ता होना चाहिए, सबसे साउथ में, सबसे नीचे। तो यानी कि बाय डिफॉल्ट यही दो ऑप्शन आपके पास में आए। मैं ये समझ सकता हूं कि आप इसके बाद में कंफ्यूज हो जाओगे, उसके लिए मैप पढ़ना आना चाहिए, मैप देखा हुआ हो, लेकिन एटलीस्ट आप 50-50% के लिए आपने अगर थोड़ा सा एक्सट्रीम लॉजिक अगर लगाया ये थर्ड ऑप्शन को लेकर, तो आप समझ जाओगे। तो अगर मैं मैप भी दिखाने की कोशिश करूं तो आप ये देखिए हनोई ये रहा, ठीक है, उसके बाद में आप देखिए सिंगापुर ये रहा, उसके बाद में अगर आप देखें ये रहा जकार्ता इंडोनेशिया के अंदर में, है ना। तो आप इससे अंदाजा लगा लीजिए कि क्या आंसर होगा, ठीक है, क्लियर है। और मलेशिया कहाँ रहा, ये रहा, तो ये ये सबसे लास्ट में है जकार्ता, और सबसे ऊपर कौन सा, हनोई है। तो यहां पर आप देखिए हनोई टू सबसे लास्ट में होगा, तो यही ऑप्शन बना ना, ठीक है, क्लियर है। बैंकॉक ये रहा थाईलैंड के अंदर में। तो मतलब अच्छा क्वेश्चन था, ट्रिकी क्वेश्चन था, अनलेस एंड अल्टिल आपने ये नहीं देखा होगा तो आप नहीं कर पाओगे। तो मैं इसीलिए कई बार कहता हूं कि UPSC ऐसे क्वेश्चन पूछता है, जैसे वो पता है क्या करेगा, यहां से पूछ लेगा कि ये ईस्ट टू साउथ, मतलब ईस्ट टू वेस्ट या वेस्ट टू ईस्ट, ऐसे करके ना आइलैंड्स को लगा लेगा। अभी मैं बार बार आपको स्पार्टली आइलैंड, पारासल आइलैंड ये सब पढ़ाता हूं, तो इनके अंदर में भी क्या करिए आप इसको भी थोड़ा सा ना मैप को देख लीजिए। ल्यूजॉन स्ट्रेट, ताइवान क्योंकि न्यूज में रहता है, ठीक है, तो ये सारी Taiwan strait, East China Sea, ठीक है, तो ये सब चीजें रहती है न्यूज में, तो इनको आप जरूर पढ़ लीजिए। गल्फ ऑफ टोंकिन, ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कहां पर है, तो ये सब चीजें पता होना चाहिए।
ये रीजन इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त आपके एग्जाम के लिए, थोड़ा सा इसके ऊपर में फोकस जरूर करके रखिएगा, एग्जाम में यहां से क्वेश्चंस आएंगे आएंगे। सी नेक्स्ट क्वेश्चन है, Turkey is located between. Straight forward question है, लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस नहीं करी है तो आप नहीं कर पाएंगे, ट्रस्ट मी। इसीलिए मैं कहता हूं कि मैप को दिल से करिए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मैप ही मत करिए। टर्की क्यों न्यूज में है, कैस्पियन सी क्यों न्यूज में है, ब्लैक सी क्यों न्यूज में है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जाता है। तो टर्की किसके किसके बीच, मैप देख लीजिए, ये रहा ऊपर ब्लैक सी और ये रहा नीचे मेडिटेरेनियन सी। अगर आपको मैप पता होगा तो आप तुरंत आंसर लगा दोगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, आप देखिए यहां पर क्या है, ब्लैक सी और मेडिटेरेनियन सी के बीच में है। बी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है, बी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो ये कुछ जियोग्राफी के क्वेश्चंस थे जो हमने अभी कंप्लीट किए। आई थिंक आपको एक बेटर और ब्रॉडर दोनों, बेटर और ब्रॉडर दोनों आइडिया लग गया होगा कि कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं। आपको साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस देख लेते हैं। कौन कौन सी डिसीज भारत से इरेडिकेट हो चुकी हैं? क्या चिकन पॉक्स आपको देखने को नहीं मिलता है? केसेस ज्यादा देखने को नहीं मिलते हैं? देखने को मिलते हैं। तो यानी कि ये तो इरेडिकेट नहीं हुआ है, है ना, ये तो है। यानी कि जिस ऑप्शन में ये सेकंड ऑप्शन होगा, सेकंड स्टेटमेंट होगी, चिकन पॉक्स होगा, वो ऑप्शन तो बिल्कुल भी सही हो ही नहीं सकता। यानी कि ये बिल्कुल भी सही नहीं हो सकता, इसको एलिमिनेट कर दिया। और ये भी बिल्कुल भी सही नहीं हो सकता, इसको भी एलिमिनेट कर दिया। समझ में आया? चिकन पॉक्स के इंसिडेंसेस हम देखने को पाते हैं, यानी कि चिकन पॉक्स इरेडिकेट नहीं हुआ है। अगर चिकन पॉक्स इरेडिकेट नहीं हुआ है तो यानी कि ये जिस भी स्टेटमेंट में है, जिस भी ऑप्शन में है, वो तो आंसर बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि उसने क्या पूछा, कौन सा इरेडिकेट हो चुका है। तो हमने क्या किया, ये जो इसमें है ये एलिमिनेट कर दिया, ये जिसमें है ये एलिमिनेट कर दिया। अब या तो ये होगा या तो ये होगा, यानी कि हम कितने पे आ गए, फिफ्टी परसेंट पे आ गए। तो दोस्तों डिप्थीरिया, ये भी हमें केसेस देखने को मिलते हैं, इसका हम बार बार वैक्सीनेशन का जिक्र करते हैं। जब भी आप इंद्रधनुष प्रोग्राम को देखो तो जिक्र देखने को मिलता है। तो क्या इरेडिकेट हुआ है? स्मॉल पॉक्स, यानी कि थ्री ओनली, ठीक है, थ्री ओनली, ठीक है, क्लियर है। तो स्मॉल पॉक्स एक कंटेजियस डिसीज है जो ट्रांसमिट होती है one person to another person. याद रखिएगा, क्योंकि कई बार क्वेश्चंस ऐसे आते रहते हैं, वैक्सीनेशन प्रोग्राम क्योंकि चलता रहता है, मिशन इंद्रधनुष, इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष, सारी की सारी चीजें। कौन से ऑर्गेनिज्म बिलोंग नहीं करते अदर थ्री से, तो यानी कि तीन एक उससे बिलोंग करते होंगे, एक कोई बिलोंग नहीं करता होगा। तो ये माइट, स्कॉर्पियन और स्पाइडर, ये तीनों एक से बिलोंग करते हैं, क्रैब उससे बिलोंग नहीं करता है, क्रैब उससे बिलोंग नहीं करता, तो ए करेक्ट आंसर हो जाएगा जो उससे बिलोंग नहीं करता। नेक्स्ट अगर देखा जाए, which of the following is our example of chemical change. Chemical change हो रहा है, एक होता है फिजिकल चेंज।
कि सॉलिड से लिक्विड बन गए, लिक्विड से सॉलिड हो गए और लिक्विड से गैस बन गए या सॉलिड से गैस बन गए, यानी कि पोजीशन फिजिकल चेंज हो रहा है। एक है केमिकल चेंज होना। तो आप देखिए दही का वो क्या नाम है, दूध का खराब हो जाना, खट्टा हो जाना, ये क्या है, केमिकल चेंज है। क्या है, केमिकल चेंज है। मेल्टिंग ऑफ आइस, सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होना फिजिकल चेंज है। सोडियम क्लोराइड का क्रिस्टल बन जाना, ये भी क्या है, फिजिकल चेंज है। तो वन एंड टू क्या है, फिजिकल चेंज है, केमिकल चेंजेस नहीं है। सिर्फ और सिर्फ तीन ओनली इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। थ्री ओनली क्या होगा इसका दोस्तों, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो सोडियम क्लोराइड के crystals physical change, melting of the ice physical change और souring of the milk is a chemical change. ठीक है, ये बड़ा थोड़ा सा मेरे ख्याल में डिफिकल्ट क्वेश्चन था मेरे लिए। तो vegetative propagation of plants, vegetative propagation produces a clonal population population. Vegetative propagation eliminate कर देता है वायरस को, और vegetative propagation can be practised most of the years. तो अगर मैं ये वाले के साथ में जाऊं कि helps in eliminating the virus, तो मैं सेकंड को मैंने एलिमिनेट किया और वन एंड थ्री, तो मतलब मेरे लिए डिफिकल्ट क्वेश्चन है। बाकी आप सब क्योंकि अगर आपने पढ़ा है, इसको डिटेल में करा है, तो आप इसको कर सकते हैं। वन एंड थ्री इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। तो <clears throat> क्या है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का मतलब क्या है, is a form of asexual reproduction in plants. It is a process by which new organisms arise without the production of seeds. ठीक है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का मतलब क्या हुआ, जहां पर without production of seeds new organisms क्या होते हैं, अराइज हो जाते हैं। It helps in the development of clones. ठीक, सेकेंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये आपके वायरस को एलिमिनेट करने में हेल्प नहीं कर सकता। A plant once systematically infected with virus usually remains infected for its lifetime. Second इसीलिए गलत है, थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो क्या है कि ऐसा मतलब कौन सा प्रोसेस है फोटोसिंथेसिस में, क्या प्रोसेस होता है फोटोसिंथेसिस के अंदर में, क्या प्रोसेस होता है? पोटेंशियल एनर्जी को आप फ्री एनर्जी कर देते हैं, फ्री एनर्जी को आप कन्वर्ट कर देते हैं पोटेंशियल एनर्जी में, स्टोर कर लेते हैं। Food is oxidized to release carbon dioxide and water, oxygen is taken and carbon dioxide and water vapour are given out. Oxygen taken गलत है, कार्बन डाइऑक्साइड टेक किया जाता है। क्या कार्बन डाइऑक्साइड क्या में रिलीज होता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, तो ये दोनों के दोनों गलत हो गए। इसका करेक्ट आंसर क्या? Free energy is converted into potential energy. Photosynthesis में यही तो होता है ना, ऑक्सीजन का प्रोडक्शन होता है, एनर्जी स्टोर होती है, है ना, यही तो होता है।
तो बी इसका करेक्ट आंसर है। फोटोसिंथेसिस ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर green plants and certain other organisms क्या करते हैं, लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस ग्रीन प्लांट क्या करते हैं, लाइट एनर्जी को कैप्चर करते हैं, उसे कन्वर्ट करते हैं, फिर कार्बन डाइऑक्साइड एंड मिनरल्स को क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं किसके अंदर में, ऑक्सीजन के अंदर में, ठीक है। तो ये चीज आप देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी का कि किसके कारण में कौन सी बीमारी होती है। <laughs> विटामिन सी के कारण में स्कर्वी हो जाता है, विटामिन डी की कमी के कारण रिकेट्स हो जाते हैं, विटामिन ई के कारण में आ, क्या होता है, आपके नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है। विटामिन ए की कमी के कारण में नाइट ब्लाइंडनेस होती है। और ये तो एनसीईआरटी का कौन से विटामिन से कौन सी कमी के कारण में कौन सी बीमारियां होती हैं, ये तो डायरेक्ट उसी से क्वेश्चन है। तो वन एंड टू बिल्कुल सही है, थर्ड स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो ए इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। क्या है, ए इसका करेक्ट आंसर है। तो vitamin are organic substances that we require in adequate quantities for health, good health, ठीक है। तो इसके लिए आप देखेंगे कई सारे विटामिन और उससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस हमेशा पढ़ते रहते हैं, स्टेट एग्जाम में भी आता है, यहाँ पर भी आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, maize can be used for the production of starch, बिल्कुल करा जा सकता है। ऑयल जो एक्सट्रैक्ट करते हैं मेज से उसको हम फीड स्टॉक कर सकते हैं बायोडीजल के अंदर, बिल्कुल सही कर सकते हैं। Alcoholic beverages can be produced by using maize, तीनों काम हो सकता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। क्या है, डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, consider the following technique and phenomena जिसके थ्रू हम ट्रांसजेनिक क्रॉप बनाएंगे, यानी कि जीन्स के अंदर में हम क्या कर रहे हैं, चेंजेस कर रहे हैं, वो क्रॉप हम बनाएंगे कौन से। तो ये अगर आप देखें budding and grafting in fruit plants, fruit मतलब क्या होता है, एक आप एक डंडी से वो काट लेते हैं, फिर उसको लगा देते हैं, फिर वो दोबारा उग जाता है, तो क्या उसके अंदर में कोई आप जेनेटिक चेंज कर रहे हैं? नहीं, तो ये गलत है। साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी और जीन साइलेंसिंग, ये दोनों के दोनों किससे रिलेटेड है, जेनेटिक या चेंजेस से रिलेटेड है। तो फर्स्ट नहीं है, वन टू एंड थ्री इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो ग्राफ्टिंग क्या है, act of placing a portion of one plant bud और इनटू अ स्टेम, रूट और ब्रांच ऑफ अनदर, है ना। ये ऑलरेडी हम कई बार देखते हैं, जैसे आपने आ, उसका गुलाब के पौधे से रिलेटेड देखा होगा, तो इसके थ्रू कोई जेनेटिक मॉडिफिकेशन नहीं होता, ठीक है, इससे कोई भी ट्रांसजेनिक क्रॉप नहीं बनती है। साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी, ये क्या है, पार्शियल लेवल पर मेल स्टेरिलिटी की तरफ लेकर जाते हो आप, जिसके कारण में अलग तरीके का इंटरेक्शन होता है, अलग तरीके से होता है। तो यानी कि आपने क्या किया, हाइब्रिड प्रोडक्शन किया, ठीक है। और उसके बाद में आप देखेंगे जीन साइलेंसिंग, जिसके अंदर में आरएनए का आप यूज कर रहे हो टेक्नोलॉजी का, तो दोनों के दोनों से रिलेटेड है। नेक्स्ट अगर देखा जाए डायरेक्ट क्वेश्चन है स्पेस प्रोग्राम से रिलेटेड। मैसेंजर किस चीज से रिलेटेड, मर्क्यूरी से रिलेटेड है। हाँ, क्या नाम है, वॉयगर आपका वन और टू सोलर सिस्टम के आउटर स्पेस में चीजें स्टडी करने के लिए। कैसिनी क्या अर्थ का डाटा या फिर किस चीज से रिलेटेड है, सैटर्न से रिलेटेड है ना कैसिनी तो। तो अगर आपको पता है ये सैटर्न से रिलेटेड तो पहला ऑप्शन गलत, तो ये गलत, ये गलत, ये गलत। अब ये देखिए ना, ये तो आपने हजार बार प्रैक्टिस करी है, बार बार पढ़ा है कि कैसिनी किससे रिलेटेड है, तो वो किससे रिलेटेड है, सैटर्न से रिलेटेड है, ठीक है, सैटर्न से रिलेटेड है। तो पहला जैसे ही गलत हुआ तुरंत आंसर क्या आ जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। फर्स्ट ऑप्शन को गलत करते ही आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, जैसे आप फर्स्ट ऑप्शन को गलत करेंगे। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन को देखें, with reference to Agni four missile consider the following statement. ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, इसके अंदर में सिर्फ और सिर्फ लिक्विड प्रोपेलेंट है ओनली। <laughs> कई बार पहले एक जमाना था UPSC बहुत कैच देता था ऐसे एक्सट्रीम स्टेटमेंट देके कि भाई साहब ये वाली स्टेटमेंट तो गलत है। दूसरा क्या है, वन टन न्यूक्लियर वॉरहेड लेके जा सकता है सेवेंटी फाइव हंड्रेड किलोमीटर तक। भाई साहब पिचहत्तर सौ किलोमीटर दूसरे कॉन्टिनेंट में पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो ये भी चीज समझिए। और कितना डिलीवर कर सकता है, एक हजार मतलब वन टन, एक टन न्यूक्लियर वॉरहेड को ये डिलीवर कर सकता है पिचहत्तर सौ किलोमीटर तक, ठीक है। तो इसके अंदर में न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप वाला एंगल भी आपको देखना पड़ेगा, ठीक है, कि उसके क्या लिमिटेशंस हैं। प्लस में वासनर जो ग्रुप है, वासनर जो ग्रुप है उसका भी आपको कंडीशन देखनी। अभी हमें इसके सारी चीजों के मिल रहे हैं ना, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन ग्रुपिंग उसका भी आपको देखना पड़ेगा। तो ये क्या है, इसका सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन ओनली यही नहीं, ठीक है, टू स्टेज है इसके अंदर में। तो सेकेंड स्टेटमेंट गलत, थर्ड भी गलत, तो ए वन ओनली इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। क्या है, वन ओनली इसका करेक्ट आंसर है। याद रखिएगा Agni four missile surface to surface missile है, डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है। ये fuelled by solid propellant only, ये गलत है, ठीक है। It has two stage of solid propulsion, it is a nuclear capable long range ballistic missile, ठीक है। थर्ड स्टेटमेंट क्या है, it is can deliver one ton nuclear warhead about four thousand kilometre away, ठीक है, फोर थाउजेंड किलोमीटर, सेवेंटी फाइव हंड्रेड नहीं, ठीक है। तो वन ओनली इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो क्या है ये लिक्विड प्रोपेलेंट ओनली, ये गलत आंसर है इसका, लिक्विड नहीं, यहाँ पर क्या है सॉलिड प्रोपेलेंट ओनली और टू स्टेज, तो ए इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन देखा जाए, with reference to two non conventional energy sources, जिनको हम कोल बेड मीथेन बोलते हैं एंड शेल गैस बोलते हैं। तो क्या कह रहा है, कोल बेड मीथेन्स जहां पर प्योर मीथेन गैस को हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं from coal seams, while shale gas ऐसी जगह है जहां पर mixture of propane and butane only होता है, यानी कि कहना चाह रहे हैं मीथेन नहीं होता उसके।
दूसरा क्या है, भारत के अंदर में coal bed methane sources exist करते हैं, बट शेल गैस का हमें कोई सोर्स अभी तक नहीं मिला है। जब हम अमेरिका के अंदर में शेल गैस को हम पढ़ते हैं तो हम हमेशा कहते हैं कि भारत के अंदर में शेल गैस हैं, लेकिन अभी हमने एक्सप्लोरेशन नहीं किया है, एविडेंसेस हमारे पास में है। तो याद रखिएगा, एक तो ये गलत, क्योंकि ये क्या कह रहा है ओनली, नहीं इसमें भी मीथेन होता है भाई शेल गैस के अंदर में, तो ये गलत है, और ये भी क्या है गलत है, ठीक है। नो शेल गैस, ये बिल्कुल भी गलत, ऐसा नहीं है, पेट्रोलियम के भी सोर्सेज यहाँ पर मिलते हैं भाई हमें, ठीक है। तो क्या है डी इसका करेक्ट आंसर है, दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है गलत है, ठीक है। तो, तो ये 2014 का पीवाईक्यू वाला जो सेशन है यहीं पर ही एंड होता है। आई होप आपने इस सेशन को एंजॉय किया होगा, और सेशन को अगर एंजॉय किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना मत भूलिए। आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, ये इंस्टाग्राम आईडी आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। थैंक यू सो मच दोस्तों, अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।